ओके, अभी सुनो, आज हम लोग का audit का डे वन है, ठीक है। आप लोग के लिए डे वन, ये बहुत बेसिक्स क्लास है। आपको स्टार्टिंग का जो दो तीन क्लास मैं दूंगा स्टार्टिंग का, वो बेसिक्स क्लास होगा। ये बेसिक क्लास करना मैंडेटरी है, चाहे आप अभी क्लास ज्वाइन किए हैं या आप दो मंथ के बाद क्लास बहुत लोग ज्वाइन करेंगे, किसी के लिए भी है। अगर आप audit का दो तीन क्लास स्टार्टिंग का नहीं करेंगे आपको audit समझ में नहीं आएगा, ये मैं गारंटी के साथ, मतलब कोरे कागज मेरे से लिखवा लो, नहीं समझ में आएगा मतलब नहीं समझ में आएगा। ब्रेक हो रहा है तुम्हारा, नेटवर्क इशू होगा क्या? पर ज्वाइन करो ठीक। भाई देखो, जिसका जिसका नॉइज होगा, क्योंकि तुम ऑनलाइन क्लास कर रहे हो ना, तो तुम्हारा अपना नेट का भी इशू हो सकता है। जरूरी नहीं है कि सारा टेक्निकल इशू इधर से ही हो रहा है, थोड़ा अपना भी देख लो, ठीक है। सुनो, तो पहले बात सुनो ध्यान से, ये बेसिक क्लास जो दो तीन क्लास में बेसिक प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक, ये बेसिक क्लास मतलब मैंडेटरी, मतलब मैंडेटरी है। और ये बेसिक क्लास मैं यूट्यूब पे डालूंगा, क्योंकि मुझे पता है इतना बेसिक क्लास किसी भी सेंटर में स्पेशली इन bcom नहीं दिया जाएगा, तो सबका भला हो जाए, यूट्यूब पे डालूंगा। स्टार्टिंग का एक दो क्लास यूट्यूब पे डालूंगा। आप यूट्यूब के जो आप लोग तो इनरोल्ड है, आप लोग ऐप के माध्यम से जितना बार पढ़ना उतना बार पढ़िए, अनलिमिटेड व्यू का मजा लीजिए, ठीक है ना। और ऐप अच्छा लगे तो तारीफ भी कर देना नीचे में। <laughs> सुनो, पहली बात क्या है ना, जो ऑफलाइन जो मेरे नए स्टूडेंट आए हैं ना, उनको पता नहीं है कि हम लोग क्या क्या सर्विसेज देते हैं। अगर आप ऑफलाइन पढ़ते हो, ऑफलाइन अगर आप पढ़ते हो तो आपको ऑनलाइन लाइव का भी सुविधा दिया जा रहा है। सपोज मौसम खराब है, आपका आने का मन नहीं है, तो आप लाइव लाइव में जुड़ जाओ। आप हमारे ऐप में जाइएगा, देखिएगा एक रिकॉर्डिंग सेक्शन है, मतलब sem5 में क्लिक करिएगा तो आपको एक रिकॉर्डिंग सेक्शन मिलेगा और एक लाइव सेक्शन मिलेगा। तो जब मैं लाइव पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे ब्लिंक करेगा, तो वहाँ पे क्लिक करके आप लाइव जुड़ जाइए। सपोज किसी दिन आपको ऑफलाइन आने का मन नहीं है, आप ना तो ऑफलाइन आना चाहते हैं ना आप लाइव, कि, किसी कारणवश आपका लाइव भी छूट गया, आपको रिकॉर्डिंग का भी सुविधा दिया जाएगा। मतलब जो ऑफलाइन क्लास लेता है ना, उसको ऑनलाइन लाइव प्लस उसको रिकॉर्डिंग का भी सुविधा दिया जाता है, ठीक है। जो लोग ऑनलाइन लाइव लेता है, जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारे स्टूडेंट ऑनलाइन, because बहुत लोग दूर दूर रहते हैं, तो ऑनलाइन लाइव का सुविधा लिया, उसको रिकॉर्डिंग का भी सुविधा दिया है। मतलब रिकॉर्डिंग वो लोग सबको देते हैं, रिकॉर्डिंग काइंड ऑफ बैकअप हो गया वो सबके लिए। सर रिकॉर्डिंग के लिए क्या है भाई, वर्ड वर्डिंग है, क्या नाम है, रिकॉर्डिंग, मतलब तुमको रिकॉर्डिंग ही मिलेगा ना, तुमको लाइव मिलेगा ना तुमको ऑफलाइन मिलेगा, ठीक है। समझ में आया? तो अभी बहुत सारे स्टूडेंट का प्रॉब्लम, क्योंकि जो पुराने स्टूडेंट है उनको पता है कि यहाँ पे क्या क्या सर्विसेज दिया जाता है, बट जो नए स्टूडेंट है इसलिए बताना बहुत जरूरी है। अगर आप ऑफलाइन लेते हैं तो लाइव प्लस रिकॉर्डिंग, लाइव लेते हैं लाइव प्लस रिकॉर्डिंग, और रिकॉर्डिंग को रिकॉर्डिंग। और मोस्ट प्रेफरेबल बैच क्या होता है, ऑफलाइन और लाइव, क्योंकि यहाँ पे इंस्टेंट डाउट क्लियर होता है। रिकॉर्डिंग में प्रॉब्लम क्या होता है, आज मैं पढ़ाया, आप देखोगे दो महीने के बाद डाउट क्लियर होगा, पढ़ने के बाद मैसेज मैसेज करने में तो आलसी आएगा, वो आलस दिखेगा तुम लोग का, कौन मैसेज टाइप करेगा, चलो दो दिन बाद पूछ लेंगे। दो दिन बाद तुम डाउट पूछोगे और तुमसे बड़ा तुमसे बड़ा आलसीखोर मैं हूँ, चार दिन बाद मैसेज मैं देखूंगा। रीज़न क्या, ऑलरेडी मैसेज बहुत सारा पेंडिंग रखा रहता है। आलसी वाली बात नहीं भाई, ऑलरेडी जो स्टूडेंट पढ़ता है ना मैसेज करता है। अब मेरे पास अगर किसी मैसेज, कोई भी स्टूडेंट मैसेज करता है, चाहे वो मेरे से पढ़ा है या नहीं पढ़ा, मैं डाउट सबका क्लियर कराता हूँ। तो is it not possible कि सबका रिप्लाई कर पाऊँ? मैं कोशिश करता हूँ, अपना हंड्रेड परसेंट देता हूँ, because average teaching मेरा दस घंटे का होता है, चार से पाँच घंटे मैं आज भी पढ़ाई करता हूँ, मेरा भी पर्सनल लाइफ है। मैं कोशिश करता हूँ आपको डाउट क्लियर कराऊँ, बट ज़्यादा ज़्यादा डाउट नहीं करा पाऊँगा। वो मैं ऐसे करता हूँ, मैं जैसे आपका डाउट कलेक्ट हो गया, मैं ग्रुप में एक दिन लिंक भेज दिया, सब लोग मिलकर अपना डाउट क्लियर कर लिया। होता ना, मेजॉरिटी डाउट एक बार में क्लियर हो गया। पर्सनली डाउट सॉल्व करना मतलब नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल टाइप का हिसाब। इसलिए मोस्ट जो प्रेफरेबल बैच होती है, अगर आप किसी अपने दोस्त को सजेस्ट भी कीजिएगा तो लाइव लेने के लिए सजेस्ट कीजिएगा, अगर वो बहुत दूर रहता है तो, अदरवाइज ऑफलाइन। ऑफलाइन का जो मस्ती है भाई वो लाइव में नहीं मिलेगा और, और रिकॉर्डिंग में नहीं मिलेगा, ये फैक्ट है। इन्वायरमेंट मिलता है ना, यहाँ पे आप दस लोग के साथ पढ़ रहे हैं, वहाँ आप अकेले पढ़ रहे हो, डिफरेंस है दोनों में, होता है ना, माहौल मैटर करता है, तो वो इन्वायरमेंट बहुत मैटर करता है। चलिए ये था बेसिक इन्फॉर्मेशन। आइए आपका ऑडिटिंग का डेमो है। सबसे पहले सर ऑडिटिंग क्या होता है, ठीक है, आज मैं आपको क्लियर कराऊंगा what is, हाँ क्या स्क्रीन शेयर तो है भाई, किसी को स्क्रीन दिखाई नहीं पड़ रहा क्या? लड़ जाओ भाई, जिसका भी नेटवर्क इश्यू होता है kindly check your connection issue. आप एक बार कट कर एंड करके दोबारा ज्वाइन कीजिए, लिंक तो है ग्रुप में, ठीक है ठीक है। चलो आज का क्लास का हमारा एजेंडा क्या है, what is audit, ये तो सिखाऊंगा ही। audit क्यों करते हैं, मतलब what and why clear करा देंगे। Sir how to do audit, ये तो पूरा छह महीना पढ़ना है, ये एक दिन में सिखा देंगे सिलेबस ही खत्म हो जाएगा। तो कैसे audit किया जाता है ये तो पूरा वो तो पूरा छह महीना सिखाऊंगा भाई, पांच महीना चार महीना जो भी है, पूरा सिलेबस तो वही है। पूरे सिलेबस में क्या है कि कैसे audit किया जाता है, ये तो पूरा सिलेबस ही तुम्हारा। बट बेसिक क्या है, what is audit, ये बेसिक है। audit क्यों करते हैं ये बेसिक्स है। और audit से रिलेटेड कुछ मिथ है और कुछ फैक्ट्स है, कुछ मिथ है और क्या है, कुछ फैक्ट है, तो वो मिथ्स और फैक्ट्स को क्लियर करा दूंगा। स्टार्टिंग का मैं बता रहा हूँ, स्टार्टिंग का दो तीन क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप दो तीन क्लास नहीं समझ पाते हो, आपको audit नहीं आ सकता, और मैं उम्मीद और आशा करता हूँ भगवान आपको शक्ति दे, आप समझ जाओ।
अदरवाइज बहुत तकलीफ हो जाएगा आपको, लिटरली बता रहा हूँ audit में। और मैं पूरा अपना सौ परसेंट दूंगा भाई आपको समझाने में कि audit का बेसिक क्या है। जब तक बेसिक नहीं करोगे नहीं समझ में आएगा, पहले बता दे रहा हूँ, ठीक है। सर what is audit? देखो audit वर्ड से ही क्लियर हो रहा है, audit वर्ड से ही क्लियर हो रहा है, बुक्स ऑफ अकाउंट वगैरह चेक करना। थोड़ा बहुत तो आप commerce के स्टूडेंट है तो आपको समझ में आ रहा है कि सीए आता है, बुक्स ऑफ अकाउंट वगैरह चेक करता है, उसको क्या बोलते हैं, audit. या सुना भी होगा, कोई दोस्त तुम्हारा आर्टिकलशिप में कर कर रहा होगा तो बोलता हो भाई audit पे गए हैं, सुना है कि नहीं सुना है? तो आपको जनरली audit समझ के समझ में क्या आ रहा है, बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करना। चलिए मेरे साथ बोलना, audit का मतलब नॉर्मली क्या है, बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करना। और बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या चेक करेगा, फ्रॉड और एरर को चेक करेगा, यही ना। अरे बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या चेक करेगा, फ्रॉड एंड एरर को। तुम लोग एग्जाम में यही लिख के आएगा, मिलेगा जीरो, यही चेक करेगा। मतलब ऑडिटर को तुम लोग क्या सी I D समझ के रखा है कि ऑडिटर आएगा, या तुम लोग जादूगर समझ रखा है, ऑडिटर आएगा आंख बंद करेगा, जादू को छड़ी लेगा, बुक को खोलेगा, कुछ हुआ वो मंत्र वंत्र कुछ बोलेगा, सारा फ्रॉड एरर निकलना स्टार्ट हो गया, यही तो फ्रॉड जा रहा है, यही तो एरर जा रहा है, पकड़ो इसको। क्या है मतलब ऑडिटर को, ऑडिटर कोई जादूगर है क्या? जितना तुम मानुस है उतना वो भी मानुस है, जितना तुम एक इंसान है उतना वो भी एक इंसान है। ऑडिटर कोई सी I D थोड़ी है जो तुम्हारा बुक्स अकाउंट आकर फ्रॉड और एरर चेक करेगा बैठ करके। नहीं, ई डी है क्या? अगर ऑडिटर के पास सी I D, मान लो मैं ऑडिटर हूं, मेरे को दे दो तुम लोग सी I D का पावर दे दो, ई डी का पावर। मान लो ये लोग मेरा क्लाइंट है, बोले बुक्स ऑफ अकाउंट दो, ये लोग बोला नहीं देंगे, दिए दो डंडा इसको। भाई सी I D I D के पास पावर है ना, पकड़ के जेल में डालो, डंडा मारो। ये सब ऑडिटर नहीं कर सकता। नॉर्मली जो ले मैन जो ले मैन लोग होते हैं, जो आम पब्लिक होता है, उनको क्या लगता है, ऑडिटर आएगा, जादू की छड़ी घुमाएगा, बुक्स अकाउंट से सारे फ्रॉड और एरर धीरे धीरे निकलना स्टार्ट, ये तो एरर जा रहा है, ये तो फ्रॉड जा रहा है, पकड़ो इसको पकड़ो। ऐसा कुछ नहीं होता भाई, ऐसा कुछ नहीं होता। ऑडिटर का काम फ्रॉड और एरर पकड़ना नहीं है। तो सर ऑडिटर audit करवाते क्यों है? हम जाओ, डेढ़ घंटे क्लास है, डेढ़ घंटा में और भी कुछ बोलना है मेरे को, इतना भी पेशेंस मत लूज करो, आराम आराम से स्टेप बाय स्टेप पढ़ाते जाऊंगा। पहला बात समझ में आया कि ऑडिटर का काम फ्रॉड और फ्रॉड और एरर को पकड़ना नहीं है। बोलो यहां तक समझ में आया? ठीक है। ऑडिटर ना तो कोई सी I D है, ना कोई ई डी है, ना वो रॉ का कोई एजेंट है जो ये सब काम आकर आपके लिए करेगा। तो सर ऑडिटर का काम क्या है? जब फ्रॉड और एरर नहीं बता सकता ऑडिटर, तो फिर audit का ऑडिटर का काम क्या है भाई? सिंपल सवाल बताओ, ऑडिटर का काम होता ओपिनियन देना। क्या देना? ओपिनियन देना। क्या देना? ओपिनियन देना। जैसे तुम लोग अपना एक ओपिनियन रखते हैं ना, वो कैसा है, ये कैसी आए बस हमने, वैसे ही ऑडिटर का काम क्या है? ओपिनियन देना। ओपिनियन देना किसके बारे में? बुक्स ऑफ अकाउंट्स के बारे में, कि जो भी तुमने बुक्स ऑफ अकाउंट, जो भी तुमने फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन दिया है, वो ट्रू एंड फेयर व्यू है या नहीं है।
सबसे पहले जो पर्सन audit करता है उसको अपने क्या बोलते हैं? Auditor. The person who conduct audit is known as, अरे बोलना भाई, खाना वाना खा के या नहीं खाया? ठीक है, the the sorry the person who conduct audit is known as auditor. Clear हो गया? अच्छा सर, सीए लोग audit करता है, नाम सुना होगा, सीए लोग audit करता है। क्या एक आम आदमी audit कर सकता है? क्या एक आप आ, के, क्या एक आम आदमी audit कर सकता है? नहीं कर सकता, कोई बात नहीं। तुम लोग सुना होगा आर्टिकलशिप नाम का कोई चीज होता है। सीए तुम्हारा बॉस है, वो मस्त एसी के सामने बैठा हुआ है, जाना तुमको पड़ेगा audit करने के लिए। एक आम आदमी जो आर्टिकलशिप वाले होते हैं वो जाते audit करते हैं, बट साइन वो नहीं करते। साइन कौन करेगा? जो audit सर्टिफिकेट होता है उस पर साइन कौन करेगा? सीए करेगा। बट audit जनरली करता कौन? आर्टिकलशिप वाले तो करते हैं। अगर कोई सीए फर्म वगैरह में काम किया हो तो मेरा बात को रिलेट कर पा रहा होगा कि तुमको हर दिन कहीं ना कहीं भेजते रहेगा, यहाँ पे जाओ, वहां पे जाओ, वहां पे जाओ। अच्छा सुनो सर, क्या सिर्फ और सिर्फ सीए audit कर सकता है? Answer is no. अगर आपको बैलेंस शीट का audit करवाना है, आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट का audit करवाना, आपको फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का audit करवाना, तो उसके लिए आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट का जरूरत पड़ेगा audit करवाने के लिए, ठीक है। अगर आप कॉस्टिंग रिकॉर्ड का audit करवाना चाहते हैं, किसका? कॉस्टिंग रिकॉर्ड का audit करवाना चाहते हैं, उसके लिए आपको सीएमए की जरूरत पड़ता है, कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट का जरूरत पड़ता है। अगर आप एक स्टैट audit करना चाहते हो, स्टैट्यूटरी audit, अरे लॉ का audit, सर स्टैट audit क्या होता है? एक कंपनी होती है, आपने सेकंड सेमेस्टर में कंपनी लॉ पढ़ के आया है, एक कंपनी के ऊपर बहुत सारे अप्लीकेबल रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, अप्लीकेबल लॉ होते हैं। तो एक कंपनी अपने जीवन काल में जो भी अप्लीकेबल लॉस है वो लॉस को फॉलो कर रही है कि नहीं, पूरे एक साल नहीं, कंटिन्यू, पिछले साल फॉलो किया कि नहीं, इस साल फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आगे करेगा कि नहीं करेगा, इन सब की जो लॉ की जो audit होती है ना उसको बोलते हैं स्टैट्यूटरी audit. तो एक सीएस जो कंपनी सेक्रेटरी होता है उसके पास पावर है स्टैट audit करने का। किसके पास पावर है? सॉरी सॉरी कौन सा audit? स्टैट्यूटरी नहीं, क्या बोलते हैं इसको, लॉ का जो audit होता है, जो लॉ का audit होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? स्टैट्यूटरी audit, समझ गया ना? तो अरे स्टैट्यूटरी बोलते हैं क्या लॉ का audit को? कंप्लायंस audit बोलते हैं भाई, सॉरी। जो सीएस होता है ना, स्टैट्यूटरी में तो आपका फाइनेंशियल audit हो गया, तो जो सीएस होता है ना वो लॉ का audit करता है, उसको बोलते हैं कंप्लायंस audit. क्या बोलते हैं? Compliance audit. तो जो सीएस के पास पावर है, अगर आपको बैलेंस शीट का audit करवाना कौन करेगा? सीए करेगा। अगर आपको कॉस्टिंग कॉस्टिंग का करवाना कौन करेगा? सीएमए करेगा। अगर आपको लॉ का audit करवाना कौन करेगा? सीए करेगा। इसको आप कंप्लायंस ऑफिसर बोलते हैं। देखना सीएस का दूसरा नाम होता है कंप्लायंस ऑफिसर, जो लॉ से रिलेटेड कानून को देखते रहता है। अगर लॉ का audit करवाना है सीएस, अगर कॉस्टिंग रिकॉर्ड का audit करवाना है सीएमए, अगर बैलेंस शीट और फाइनेंशियल स्टेटमेंट का audit करवाना है क्या है? यहां तक क्लियर हुआ? The person who conduct audit is known as auditor, balance sheet का audit C A, costing record का audit सीएमए, लॉ का audit सीएस। क्लियर हुआ यहाँ पे? ओके।
और भी अगर कोई प्रकार का audit है, मैनेजमेंट audit हो गया, इंटरनल audit हो गया, इन्वायरमेंट audit हो गया, और जो फलाना ढिमका वाला audit है उसके उसका जो audit करने का अधिकार सीए के पास है और नन अदर के पास है। मतलब कंपनी डिसाइड करेगी मुझे किससे करवाना है। जैसे इंटरनल ऑडिटर, जरूरी नहीं है कि कंपनी का जो इंटरनल ऑडिटर वो सीए हो। तो एक कंपनी ना एक इंटरनल ऑडिटर होता है, जरूरी नहीं वो सीए हो, मतलब वो सीए हो भी सकता है और सीए नहीं भी हो सकता, समझ रहे हो ना। नॉर्मली लॉ में यही लिखा गया, अगर बैलेंस शीट का audit करवाना है सीए, कॉस्टिंग रिकॉर्ड audit करवाना है CMA, और अगर कंप्लायंस audit करवाना है तो सीएस। क्लियर हुआ मेरा बात? ओके सर, ऑडिटिंग क्या, ऑडिटिंग में ऑडिटर करता क्या, ध्यान सुनो। ऑडिटर का प्राइमरी प्राइमरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है ऑडिटर का, फ्रॉड और एरर को पकड़ना नहीं है। The primary objective of the auditor is not to detect fraud and error. तो सर प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है क्या? To express opinion. मैंने क्या बोला, ऑडिटर का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव फ्रॉड और एरर को पकड़ना नहीं है। अरे भाई चिल्ला के बोल रहा हूँ, ऑडिटर कोई जादूगर नहीं है, कोई ईडी नहीं है, कोई सीआईडी नहीं है कि ऑडिटर आएगा तुम्हारे बुक्स में जितने भी फ्रॉड और एरर को पकड़ेगा। नहीं भाई, ये ऑडिटर का काम ही नहीं है। ऑडिटर का प्राइमरी काम है टू एक्सप्रेस एन ओपिनियन, कि जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट आपने दिया, आप मतलब क्लाइंट, क्लाइंट ने जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट दिया वो books of account true and fair view reflect कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये ऑडिटर बताएगा। अगर true and fair view reflect करेगा तो ऑडिटर बोलेगा हाँ रिफ्लेक्ट कर रहा है। अगर ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं करेगा तो उसने एक audit रिपोर्ट बनाया कि इनका जो बुक्स ऑफ अकाउंट है इसमें ब्लंडर है, इनका बुक्स ऑफ अकाउंट में विंडो ड्रेसिंग है, ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं है। फिर उसके बाद आपका कंपनी लॉ रोल में आ जाएगा, आर ओ सी रोल में आ जाएगा। तो आप बताओ, the primary objective of the auditor is to detect fraud and error. बोला तेज बोलो ना, क्या प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑडिटर का फ्रॉड और एरर को पकड़ना? नहीं। तो सर क्या देना है? To express an opinion. Sir किसके रिगार्डिंग ओपिनियन? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के रिगार्डिंग, कि जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्लाइंट ने प्रोवाइड किया, जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्लाइंट ने प्रोवाइड किया वो ट्रू एंड फेयर व्यू है या नहीं है। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा है, sir meaning of true and fair view, sir कैसे बोल सकते हैं ये ट्रू एंड फेयर व्यू है? फाइव चीज, पांच चीज। अगर ऑडिटर, मैं ये सब लिख के आया हूँ, देखो ना यहाँ पे मैंने सब लिख के लाया हूँ, देखो यहाँ पे है ना meaning of true and fair view. आपको कुछ लिखना नहीं है, बस सुनिए, ये पेज मैं शेयर कर दूंगा, समझ रहे हैं ना, बस आपको सुनना है, अच्छे सुनना और समझना टॉपिक को, क्योंकि अगर मैं देखो डेढ़ घंटे क्लास होता है, मैं चाहता हूँ एज मच एज आपको नॉलेज दे दूँ, बाकी इस जब टॉपिक समझ जाओगे तो अपना भाषा में लिख के चलाओगे, अपना लैंग्वेज बना के लिख के चलाओगे, मेन आपको समझना है, समझ रहे हो ना। तो आपको मैं पूरे डेढ़ घंटे समझाने की कोशिश करूंगा, लिखने पढ़ने वाला कॉपी मैं शेयर कर दूंगा, समझ गया ना। तो अगर sir true and fair view का मतलब क्या है, ट्रू एंड फेयर व्यू का मतलब क्या है, ध्यान सुनना।
अगर कोई कंपनी अगर कोई कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट, ये पांच चीज जो मैं पांच चीज बताने वाला हूं, अगर ये कंपनी का अकाउंट पांच चीज फॉलो कर रहा है तो बोल देंगे कि सामने वाले का जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो true and fair view reflect कर रहा है। सर ये पांच चीज क्या? पहला, हर एक कंपनी के ऊपर अप्लीकेबल अकाउंटिंग पॉलिसीज होती हैं। हर एक कंपनी के ऊपर क्या होते हैं, कुछ अकाउंटिंग पॉलिसी होती है। अगर एक कंपनी अकाउंटिंग पॉलिसीज फॉलो कर रही है तो बोल सकते हैं कि सामने वाला का जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो true and fair view reflect कर रहा है। एग्जाम्पल देता हूँ, पेटेंट नाम सुना? पेटेंट पता है ना, पेटेंट का एक ईयर होता है, पंद्रह साल का पेटेंट, बीस साल का, फिर उसको रिन्यू वगैरह करना पड़ता है। मान लो एक कंपनी है, उसे दस साल का पेटेंट राइट लिया। कितने साल का लिया? दस साल का पेटेंट राइट लिया। तो ये एक इंटेंजिबल एसेट है, है ना। नॉर्मली इसे मान लो ए सी है, ए सी कौन सा एसेट है? टेंजिबल एसेट है। अब आप बताओ, ये नया ए सी है, नया ए सी है तो first year first year A C अपना सर्विस ज़्यादा देगा तो डेप्रिसिएशन क्या होगा, ज़्यादा देगा। नेक्स्ट ईयर ए सी का थोड़ा सा वैल्यू कम होगा, उसका कूलिंग भी कम होगा, तो इसका डेप्रिसिएशन भी क्या होगा, कम होगा। आप इसको ऐसे समझ सकते हो, नया नया फ़ोन लेकर आते हो, नया नया फ़ोन लेकर आते हो, अगर गिर गया तो इधर दर्द होता है, अगर गिर गया इधर दर्द होगा। दो साल के बाद गिरता है तो खुश हो जाते हो, चलो टूटेगा इसी बहाने नया लेकर आएंगे। जब नया नया फ़ोन गिरता है ज़्यादा डेप्रिसिएशन होगा, जब दो तीन साल के बाद गिरेगा तो खुश हो जाते हो, इसी बहाने नया फ़ोन आएगा। इसका मतलब ये जो टेंजिबल एसेट होते हैं ना, तो टेंजिबल एसेट क्या होता है, इसकी जो डेप्रिसिएशन होती है ना वो हर साल क्या होती है, रिड्यूसिंग होती है कि पहले पहले ईयर में ज़्यादा डेप्रिशिएट होगा, उसके बाद कम डेप्रिशिएट होगा, कम डेप्रिशिएट होगा, कम डेप्रिशिएट होगा। लेकिन फर्स्ट ईयर तुम लोग कार देखो ना, कार अगर शोरूम से निकलता है तीस परसेंट वैल्यू कम हो जाती है, इतना ज़्यादा उसकी वैल्यूएशन गिरती है। तो कोई भी एसेट जो फिजिकल टर्म में होता है वो पहले साल ज़्यादा डेप्रिशिएट होता है, उसके बाद कम होगा, कम होगा, कम होगा। तभी तुमने पढ़ा होगा W D B method, reducing method पढ़ा होगा, पढ़ा है ना, जहाँ पर हम लोग बुक वैल्यू निकालते थे। बट पेटेंट क्या है? पेटेंट एक इंटेंजिबल एसेट है। अब बताओ इंटेंजिबल एसेट्स का कोई वियर एंड टीयर होगा? अरे भाई इंटेंजिबल एसेट का कोई वियर एंड टीयर होगा? अब अगर किसी कंपनी ने इंटेंजिबल एसेट पर रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड लगा दिया, अब आप बताओ क्या वो प्रॉपर अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो कर रहा है? भाई as per A S one accounting standard one ये बोलता है कि अगर आपके पास इंटेंजिबल एसेट है तो आप उसके ऊपर S L M method use करो, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड यूज ना करो। मान लो मेरा क्लाइंट है, ये अपना बुक्स ऑफ अकाउंट लेकर आया, हम बुक्स ऑफ अकाउंट पढ़ रहे हैं, पता चला पेटेंट में पेटेंट में रिड्यूसिंग बैलेंस फॉलो किया है। पेटेंट में क्या फॉलो किया है? रिड्यूसिंग। देख के हम भड़क गया, जाओ तेरा audit नहीं करेंगे, तेरा जो बुक्स ऑफ अकाउंट है ये एज पर अकाउंटिंग पॉलिसी है ही नहीं। अगर आपने ऑडिटर को अगर आपने ऑडिटर को books of account as per accounting policy नहीं दिया, ऑडिटर के पास पूरा का पूरा राइट है आपके audit को रिजेक्ट कर देना। तुरंत बोलेगा नहीं भैया तेरा audit नहीं करेंगे, मेरा फीस दे, हम निकलते हैं, टाइम वेस्ट कर रहा है मेरा। ये ऑडिटर के पास पूरा पावर है। अब अब बिलीव करिए, आप एक बार audit पढ़िए, आप आप APC में सेफेस्ट एंड पॉसिबल हैंड में है, वो जो भी पढ़ाया जाएगा उसकी पूरी जिम्मेदारी मेरी रहेगी, सच बता रहा हूँ, और एकदम ऑथेंटिक नॉलेज मिलेगा, चाहे मैथ वाले सर रहे चाहे मेरी रहे। मैक्सिमम सब्जेक्ट तो मेरा ही है ना, पूरा जिम्मेदारी मेरा रहेगा, मैथ वाला भी जिम्मेदारी मेरा रहेगा, नहीं समझ में आएगा हम पढ़ाएंगे, वो मेरा जिम्मेदारी है। लेकिन याद रखना वो भी बहुत बड़े टीचर है, मेरा औकात कुछ नहीं उनके सामने, समझ रहे हो। तो one of the safest and possible hand में है, इसलिए इज्जत से आराम से पढ़िए। नहीं यार आज तो audit पढ़ा रहा है, डैश कल कुछ और पढ़ाएगा, ऐसा नहीं भाई। इंजॉय करके पढ़िए, मस्ती से पढ़िए, कहानी के माध्यम से पढ़िए, क्योंकि audit audit अगर मैं पढ़ाने लग गया लाइन बाई लाइन आया हुआ सामने, तो आप तो बोलेगा सर आपसे अच्छा वाला तो मेरी वाली, हम यार उससे मिल के आते हैं, मज़ा नहीं आ रहा सर, मज़ा नहीं, आपको देख के बोर हो गए। आया हुआ सामने। audit अगर पढ़ना है तो भाई मस्ती में पढ़ना है, और अपने अंदर थोड़ा सा देख भाई, अगर मस्ती पाना है तो हम तुमको एंटरटेनमेंट की गुड़िया नजर नहीं आ रहे कि हमको देख कर तुम हंसने लगेगा। पहले खुद तो खुश हो जाए, तुम तो खुद ही दुखी है, audit पढ़ रहे हैं, पहले गिर गया, पहले मनोबल गिर गया, खुश हो जा। नहीं आया रिप्लाई आ जाएगा, वेट मत कर उसका, मेरा बात समझना, पहले अंदर से खुश हो जा, तब बोलूंगा समझ में आएगा। दिमाग में कोई और बैठाएगा audit समझ में नहीं आएगा। अच्छा समझ में आ रहा मेरा बात? कहने का मतलब audit बड़ा इंजॉय से पढ़ो, तब मजा आएगा, तब वो एक एक वर्ड का फ्लेवर समझ में आएगा, एक एक कॉन्सेप्ट का फ्लेवर समझ में आएगा। ऐसे समझेगा कुछ नहीं। हम भी कुछ बोलेंगे, आपसे पूछेगा कुछ क्या पढ़ा, हाँ डैश कुछ पढ़ा रहा था समझ में नहीं आ रहा। ऐसे नहीं, ऐसे नहीं पढ़ना, मतलब ढंग से पढ़ना पड़ेगा, एंजॉय करके पढ़ना पड़ेगा। चलो ठीक है, रिवीजन करते हैं। अच्छा, the person who conduct audit is known as, अरे बोलने बाबा नहीं, पापा जी बोलेंगे, क्या बोलेंगे? ऑडिटर ना। The person who conduct audit is known as auditor. अच्छा, अगर बैलेंस शीट का audit करना है तो सीए, अगर कॉस्टिंग रिकॉर्ड का, कंप्लायंस का सीए। क्लियर हो गया। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, ऑडिटर में हम क्या करते हैं? फ्रॉड और एरर को डिटेक्ट करेंगे? नहीं सर, सी I D है, नहीं कुछ नहीं है। ऑडिटर का पास पावर क्या है? To express an opinion. ये ऑडिटर का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है। Secondary objective fraud and error हो सकता है, बट प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? टू डिटेक्ट, टू डिटेक्ट बोलना, to detect, to express an opinion. किसके रिगार्डिंग ओपिनियन? नहीं सर हम देखने में बहुत सुंदर है इसलिए ओपिनियन रहेगा। नहीं नहीं, ओपिनियन किसके रिगार्डिंग रहेगा बताओ ना। सर हमको धोखा देके चले गए उसके रिगार्डिंग ओपिनियन रहेगा। नहीं भाई, ओपिनियन किसके रिगार्डिंग होगा? कि जो बुक्स ऑफ अकाउंट आया है, जो बुक्स ऑफ अकाउंट आया है वो true and fair view reflect कर रहा है या नहीं। तो कैसे पहचानोगे, कैसे पहचानोगे कि जो बुक्स ऑफ अकाउंट मिला है वो ट्रू एंड फेयर व्यू है? सर पांच तरीका है। पहला, अगर एक company proper accounting policy follow कर रही है या नहीं कर रही है। जैसे एग्जांपल, अगर आपने पेटेंट राइट को डब्ल्यू बी मेथड यूज किया है तो आप समझ जाओ सामने वाली कंपनी एक नंबर की डैश है, उसने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन को फॉलो नहीं किया।
यही देख के समझ में आता है। अगर तुमने पेटेंट, मैंने एक एग्जांपल दिया कि ऑडिटर आएगा यही चेक करेगा। जैसे मान लो एग्जाम्पल बैलेंस शीट देख रहा था, पता चला पेटेंट राइट, पेटेंट राइट को उसने W D B method use किया। अब आप बताइए क्या सामने वाला जो क्लाइंट है, यहाँ पे क्लाइंट तो कंपनी की बात हो रही है, आगे धीरे धीरे वर्ड समझ एकदम तुम्हारे ब्लड में audit आ जाएगा, टेंशन ना लो, ठीक है, आगे धीरे धीरे सब आ जाएगा। सुनो, जो क्लाइंट है, क्लाइंट ने अगर W D B method use किया, क्या उसने सही मेथड अप्लाई किया है? नहीं। क्या ऑडिटर के पास पावर audit audit को रिजेक्ट करने का पूरा का पूरा पावर है? वहीं पे उसका और बोला नहीं तुम्हारा नहीं करेंगे, जाओ, तुमने प्रॉपर अकाउंटिंग नहीं फॉलो किया। अब कंपनी को दोबारा प्रॉपर अकाउंटिंग फॉलो करना पड़ेगा, फिर लेके आना पड़ेगा। तो पहला क्या था, अगर एक company proper accounting policies follow कर रही है तो अपने बोलेंगे ट्रू एंड फेयर व्यू है। दूसरा, जैसे अकाउंटिंग पॉलिसीज होती है ना, वैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते हैं। एक कंपनी के पास बहुत सारे अप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हैं, ठीक है। एक कंपनी के पास बहुत सारे क्या अकाउंटिंग अप्लीकेबल स्टैंडर्ड, आपने नाम सुना होगा इंड एएस, ना, इंड एएस नाम सुना होगा, एक इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सुना होगा। जैसे जो एम एन सी कंपनी होती है ना, वो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करती है। वो जो बुक्स ऑफ अकाउंट बनाती है वो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाती है। और एक अपना इंडिया वाला है इंड एएस। कल को तुम लोग सी ए वे अगर करेगा ना तो तुमको दोनों पढ़ना पड़ेगा, दोनों का अकाउंटिंग सीखना पड़ेगा, और दोनों का अकाउंटिंग में अंतर है। इंड एएस का कैलकुलेशन अलग होता है और इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का कैलकुलेशन अलग होता है। इसलिए देखना जब तुम लोग जॉब वगैरह करेगा ना तो तुम्हारा दोस्त अगर एम एन सी में काम करता है तो उसका अलग होगा way of way of accounting standard. Normal अगर तुम छोटा मोटा फर्म में काम करेगा, छोटा मोटी कंपनी में काम करेगा तो वहाँ पे इंड एएस फॉलो होता है। तो एक कंपनी के ऊपर अप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं, अगर वो कंपनी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो कर रही है या नहीं फॉलो कर रही है, ये भी चेक करना पड़ता है। मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मैं ऑडिटर हूँ, मैं ऑडिटर हूँ, सामने वाले के पास गया जो मेरा क्लाइंट है, मैंने क्लाइंट का बुक्स ऑफ अकाउंट देखा, पता है उसने स्टॉक वैल्यूएशन उसने स्टॉक वैल्यूएशन लीफो मेथड से किया था। सुना ना, FIFO method, LIFO method, W D B, average पढ़ा है ना भाई। मैं जिस क्लाइंट का जिस क्लाइंट का बुक्स ऑफ अकाउंट करने गया ना, एक नंबर का डैश कंपनी है, लीफो मेथड यूज किया था, लास्ट इन फर्स्ट आउट। हमारा जो ए एस टू है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू है, ये बोलता है कि कंपनी के पास दो ही ऑप्शन है, या तो फीफो फॉलो करे या तो डब्ल्यू डी फॉलो करे, या तो फीफो फॉलो करे या तो डब्ल्यू डी फॉलो करे। देखिए जिस कंपनी का मैं अकाउंटिंग चेक कर रहा था उसने स्टॉक वैल्यूएशन किया था लीफो मेथड से। क्या लीफो मेथड कर सकता था? क्या एक कंपनी लीफो मेथड कर सकता है? नहीं, क्योंकि accounting standard two A S two ये बोलता है कि अगर आप एक कंपनी है और आप एक लिस्टेड कंपनी है, तो अगर आप एक लिस्टेड कंपनी है तो आपको जो भी आपका स्टॉक वैल्यूएशन होगा वो as per A S two A S two के हिसाब से या तो फीफो मेथड या तो फीफो मेथड या तो डब्ल्यू डी बी। लेकिन सामने वाला जो क्लाइंट था उसने कौन सा मेथड यूज किया? LIFO method. मारेंगे रिजेक्ट, देंगे ओपिनियन, एक नंबर की डैश कंपनी है, हटाओ इसको। तो ओपिनियन कैसे देना पड़ेगा? ओपिनियन यही सब देख के देना पड़ता है। अभी मैंने दो चीज समझाया, True and fair view check करने का कितना तरीका है? पांच तरीका। पहला कि सामने वाला जो कंपनी है या सामने वाला जो मेरा क्लाइंट है वो अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। सामने वाला जो मेरा क्लाइंट है वो प्रॉपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तीसरा, आपको पता है नोट्स टू अकाउंट बोल की चीज होती है, बैलेंस शीट में नोट्स टू अकाउंट बोल के एक चीज होती है। आपने पढ़ा है कंटीजेंट लायबिलिटी बोल करके एक चीज होती है। कंटीजेंट लायबिलिटी कभी भी कंटीजेंट लायबिलिटी कभी भी बैलेंस शीट में नहीं आता है। ये कहाँ आता है? Notes of account. तुम लोग जब फाइनल अकाउंट पढ़ाऊंगा ना, फाइनल अकाउंट देखना तुम्हारा जो बैलेंस शीट रहेगा वो बच्चा वाला नहीं रहेगा। इस बार इस बार जो तुम लोग जो बैलेंस शीट बनाओगे एज पर शेड्यूल थ्री है ना, तो आप जब शेड्यूल थ्री फॉलो कीजिएगा तो कंटीजेंट लायबिलिटी कभी भी लायबिलिटी में नहीं आएगा, वो कहाँ पे आएगा? नोट्स टू अकाउंट में। तो ऑडिटर ये भी देखेगा कि आपने प्रॉपर नोट्स टू अकाउंट दिखाया है या नहीं, ये भी चालू करेगा। आपने गैप का नाम सुना है, जनरली एक्सेप्टिंग अकाउंटिंग प्रिंसिपल। एक जो कंपनी है वो generally accepting accounting principle follow कर रही है या नहीं कर रही, ये भी चेक करेगा। और तीसरा तीसरा लास्ट वाला, चार हो गए ना, एक का नाम, पहला का नाम क्या था? पहला का नाम क्या था? देखो मैं सब मैं दोबारा बता रहा हूँ, मैंने सब लिख के लाया यहाँ पे, देखो देखो सब लिख के लाया, मैं एकदम एकदम एक एक लाइन को मार्क करा दूंगा। पहला क्या है देखो कि सामने वाला कंपनी सामने वाला company proper accounting policy follow कर रहा है या नहीं कर रहा है, अप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, जितने भी डिस्क्लोजर है नोट्स टू अकाउंट में वो प्रॉपर दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है, जो गैप है जनरली एक्सेप्टिंग अकाउंटिंग प्रिंसिपल, अरे तुम लोग को जनरल लेजर पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, proper proper general ledger follow हो रहा है या नहीं हो रहा है। लास्ट में एफ ये होगा F R F. F R F full form क्या है? Financial reporting framework. आपको पता है F R F financial reporting framework का मतलब क्या है? मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ। As per schedule three, as per schedule three हर एक कंपनी को कंटीजेंट लायबिलिटी ऑलवेज शो करना है कहाँ पे? Notes to account. ये बात कहाँ लिखा गया? एफ आर एफ में लिखा। एफ आर एफ मतलब फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। तो अगर आप ये पांच चीज, अगर आप सुनो ना, अगर आप ये पांच चीज फॉलो कर रहे हैं, इस अगर एक कंपनी का कंपनी का books of account as per accounting policy है, कंपनी का books of account as per accounting standard है, कंपनी ने प्रॉपर डिस्क्लोजर किया, जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट था सब दिखाया है, सॉरी जो भी नोट्स टू अकाउंट था सब दिखाया है। तीसरा, कंपनी प्रॉपर गैप फॉलो कर रही है, company proper F R F follow कर रही है, तो हम बोल सकते हैं कि सामने वाली कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट क्या है? True and fair view reflect कर रहा है। तो सुनो, आओ जाओ बेसिक्स, आ जाओ यहाँ तो बेसिक। सर ऑडिटर का प्राइमरी काम क्या है? ऑडिटर का प्राइमरी काम क्या है?
क्या काम है? To express an opinion. Opinion किसके बारे में? रिगार्डिंग the financial statement, कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो true and fair view reflect कर रहा है या नहीं कर रहा। सर कैसे चेक करेंगे ट्रू एंड फेयर व्यू है? पांच चीज, पांच चीज का नाम आज तो एकदम रट जाना चाहिए, पांच चीज का नाम रट जाना चाहिए। पहला, company proper accounting policy follow कर रहा है या नहीं कर रहा है। दूसरा, proper accounting accounting standard Ind A S, ये सब पता ना इंडिया का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये प्रॉपर फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा। Proper disclosure of notes to account हो रहा है या नहीं हो रहा है। चौथा, गैप फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा है। F R F F R F follow हो रहा है या नहीं फॉलो। अच्छा सुनो मेरा बात सुनो, अगर एक कंपनी पेटेंट राइट को डब्ल्यू डी बी से कर रहा है तो क्या प्रॉपर अकाउंटेंसी फॉलो हो रही है? क्या अकाउंटिंग पॉलिसी प्रॉपर फॉलो हो रहा है? नहीं। ये बात कहाँ लिखा गया है? ए एस वन। कहाँ लिखा गया? A S. एक कंपनी है, उसने लीफो मेथड यूज किया स्टॉक वैल्यूएशन के लिए, क्या वो प्रॉपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रहा है? नहीं। ये बात कहाँ लिखा गया है? A S A S to का। मैं जैसे एग्जाम्पल याद करवा रहा हूँ, एक तो होता है रेफरेंस में याद रहेगा, ये बात वहां पे लिखा गया। तीसरा, एक कंपनी है, उसने नोट्स टू अकाउंट में कंटीजेंट लायबिलिटी नहीं दिखाया, उसने बैलेंस शीट में कंटीजेंट लायबिलिटी दिखा दिया, क्या वो प्रॉपर शेड्यूल थ्री फॉलो कर रहा है? ये बात कहाँ लिखा गया है? एफ आर एफ में। एक कंपनी है, होना चाहिए, सुनो, बैंक होना चाहिए डेबिट, उसने बैंक कर दिया क्रेडिट, जिसको पेमेंट किया उसका नाम क्या होना चाहिए? जिसको पेमेंट किया तो टू, उसका नाम क्या होगा? ऊपर में आएगा। अरे जिसको पेमेंट किया वो तो डेबिट में आएगा, पैसा बैंक से कटा तो बैलेंस कम हो गया, क्या होना चाहिए? क्रेडिट। भाई साहब उल्टा कर दिया, बैंक को डेबिट कर दिया, आया साहब ना, जिसको पेमेंट किया उसको क्रेडिट कर दिया। अब आप बताओ क्या प्रॉपर गैप फॉलो हो रहा है? मतलब प्रॉपर जनरल लेजर फॉलो कर रहा है? नहीं। इनकम को दिखाया डेबिट साइड में, इनकम को दिखाया डेबिट साइड में, खर्चा को दिखाया क्रेडिट साइड में, क्या प्रॉपर गैप फॉलो हो रहा है? नहीं। अगर आप ये पांच चीज फॉलो करते हैं, मेरा प्लीज शांत हो जाना, पांच चीज अगर आप फॉलो करते हैं, proper accounting policy, proper accounting standard, ठीक है, proper disclosure to notes on account, proper GAAP and proper F R F, मैं मैं बोल सकता हूं, मैं बोल सकता हूं आपका जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो true and fair view reflect कर रहा है। ठीक है, समझ गया मेरा बात? ओके। अब सुनो एक बात, मैं मेरे को जब मैं audit पढ़ाता हूँ ना तो पहला क्लास में मेरे अंदर ना एक थोड़ा सा वो रहता है, चुल मची रहती है। एक बहुत बड़ा कांड हुआ था वहाँ उन्नीस सौ अस्सी के आसपास कांड हुआ था यू एस में। जैसे मैं तुमको बता रहा हूँ, तुम लोग समझता है कि सर ऑडिटर ऑडिटर क्यों sir fraud and error auditor क्यों नहीं डिटेक्ट कर सकता? वो तो ऑडिटर ऑडिटर है सर, सीए का पढ़ाई किया है, बहुत ज़्यादा पढ़ाई करके आया है, तो उसके पास ये पावर क्यों नहीं है? उसके पास ये पावर क्यों नहीं है फ्रॉड एंड एरर को डिटेक्ट करने का? मैं एक आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, एक स्टोरी बता रहा हूँ, उस स्टोरी के माध्यम से तुम समझना। चलो, मान लेते हैं तुम लोग याद रखना, ऑडिटर भगवान नहीं है। अरे मेरा बात समझो, ऑडिटर भगवान नहीं है। ऑडिटर क्या है? एक इंसान। जितना तुम इंसान हो उतना वो भी इंसान है। तो उससे तुम इतना उम्मीद मत रखना वो फ्रॉड एंड एरर डिटेक्ट करेगा। मैं अभी इसको प्रूफ करता हूँ, अपने इसको एंजॉय करके पढ़ना। अभी मैं इसको प्रूफ करूंगा, एकदम जैसे एग्जाम्पल दूंगा उससे रिलेट करना। ये नहीं मैं इधर जा रहा तुम इधर चल गया, अगर गलती से फोन बज गया तो तुम उधर लटक गया, ऐसा नहीं। जितना बोलूंगा उसी डायरेक्शन में फॉलो करना। चलो एग्जाम्पल मान लेते हैं मिस्टर एक्स है, मान लेते हैं कौन है, मिस्टर एक्स है, ठीक है। तो मिस्टर एक्स से मैंने सपोज परचेज किया, कोई सामान परचेज किया, ठीक है। तो मेरा जो पीएल अकाउंट है, मेरा जो पीएल अकाउंट है वहां पे क्या लिखाऊंगा, टू परचेज फाइव करोड़। मेरा जो पीएल अकाउंट रहेगा वहां पे क्या लिखूंगा, टू परचेज, है ना, फाइव करोड़ आएगा पीएल अकाउंट में। अब सुनो, मैंने ये जो परचेज किया था ना फेक किया था, तुम लोग फील करो, मैं इस बार क्लाइंट हूँ, चलो मैं तुम लोग को मौका देता हूँ, तुम लोग दिखाओ अपना टैलेंट, आज दिखाओ तुम लोग अपना टैलेंट, ठीक है। मैं क्लाइंट हूँ, मैं फ्रॉड कर रहा हूँ और तुमको बता के कर रहा हूँ फ्रॉड, पर तुम लोग पकड़ नहीं पाएगा। चलो तुम लोग सब ऑडिटर है, मतलब अनपढ़ ऑडिटर नहीं, पढ़ा लिखा है तुम लोग, अपने आप को फील कर, इतना गरीबी नहीं है कि ऑडिटर नहीं बन सकता। चलो ऑडिटर है तुम लोग, और मैं क्या हूँ, क्लाइंट। मैंने पाँच करोड़ का परचेज किया, मैं बोल रहा हूँ ये फेक है, मैं बोल रहा हूँ फेक है, पर मैं प्रूफ करूंगा ऑथेंटिक है। कैसे, ध्यान सुनना। पाँच करोड़ को पाँच करोड़ से परचेज किया, भाई जिससे परचेज किया था वो मेरा दोस्त है, इस मान लो जो मिस्टर एक्स है वो मेरा क्या है, दोस्त है। मैंने पाँच करोड़ का परचेज किया, उसको पाँच करोड़ का चेक दिया, ध्यान समझना, उसको क्या किया, पाँच करोड़ का चेक दिया, मेरे बैंक से पैसा कट गया पाँच करोड़ का, किसके अकाउंट में आया, दोस्त का। दोस्त को बोले तू तो बहुत ब्लैक मनी रखा है, साइड से कैश इधर कर देना। आप सुनो ना, मैंने पाँच करोड़ का चेक दिया, उसके अकाउंट में कितना पैसा आया, पाँच करोड़ आया बस सबने। और उसके पास पाँच करोड़ का कैश पड़ा हुआ था, वो पाँच करोड़ कैश में इधर लेकर आया, उसका ब्लैक मनी क्या हो गया, <laughs> वाइट मनी हो गया। तुम लोग ऑडिटर ना, पकड़ना मेरे को इस बार, ठीक है। मैंने पाँच करोड़ का परचेज दिखाया, कहाँ पे दिखाया, बुक्स ऑफ अकाउंट में। ये फेक परचेज था, मैं बोल रहा हूँ ये फेक परचेज था, लेकिन मैं इसको ऑथेंटिक कर रहा हूँ, ठीक है। ये अगर एग्जाम्पल तुम लोग समझ जाएगा तो तब तुम लोग ऑडिटर को इंसान के नज़र से देखेगा। नहीं तो जब लोग audit पढ़ते हैं ना, ऑडिटर को भगवान बोलते हैं, बोले भगवान से कैसे गलती हो सकती है, ऑडिटर भगवान नहीं भाई, सच्चा इंसान, जितना तुम इंसान उतना वो भी इंसान है। ये चीज़ समझ के चलो। अभी मैं फ्रॉड कर रहा हूँ, तुम पकड़े दिखाना। परचेज किया, पीएल अकाउंट में क्या दिखाए, डेबिट टू परचेज पाँच करोड़, बैंक से पैसा कटा पाँच करोड़, मिस्टर एक्स के अकाउंट में गया। मिस्टर एक्स को बोले कि तेरा मैंने ब्लैक मनी क्या कर दिया, वाइट, चल अपना कैश इधर ला। पाँच करोड़ का कैश लेके इधर आ गए, वो पाँच करोड़ का हम अपना यूज करेंगे, घर खरीदेंगे, गाड़ी खरीदेंगे, कुछ और करेंगे। तो पाँच करोड़ का कैश इधर आ गया। मेरा बात समझ रहा है? अब सुनो, मेरा जो क्वालिटी इंस्पेक्टर ऑफिसर था, पता ना स्टॉक स्टॉक जब आता है बड़ी बड़ी कंपनी में, तो वहाँ पे क्वालिटी इंस्पेक्टर ऑफिसर होता है। तो जब भी स्टॉक आता है तो इंस्पेक्टर ऑफिसर एक रिपोर्ट देता है कि हाँ इतना माल आया है, इस क्वालिटी का माल आया है, ठीक है। मैंने अपने क्वालिटी इंस्पेक्टर को फ़ोन किया, एक तो पाँच करोड़ का रिपोर्ट बना कर दे दे। क्वालिटी इंस्पेक्टर ऑफिसर मिला हुआ है, उसको ही पता है कि पाँच करोड़ का कैश आया, थोड़ा बहुत चंदा हमको ही मिल जाएगा, थोड़ा बहुत चढ़ावा हमको भी मिल जाएगा। तो क्वालिटी इंस्पेक्टर ऑफिसर भी एक पाँच करोड़ का रिपोर्ट बना के दे दिया कि हाँ पाँच करोड़ का माल आया हुआ है। ध्यान समझना, मेरा बैंक से पैसा कट गया, क्वालिटी इंस्पेक्टर ऑफिसर का आया, सब आ गया, ठीक है। सुनो, मेरा जो जो मेरा बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करता है, हम उसको बोले भाई आज तू अपना अकाउंट का ज्ञान दिखा, बैंक से पैसा कटा है चल एंट्री मार, परचेज हुआ चल एंट्री मार, सब कुछ कर दिया। अब बेचारा ऑडिटर आया, ऑडिटर आया। अब ऑडिटर पता है ऑडिटर ऑडिटर कैसा है, ऑडिटर बीबी नंबर वन है, हर बात पे डाउट करेगा ऑडिटर, हर चीज को शक की नजर से देखेगा। इस एटीट्यूड को बोलते हैं प्रोफेशनल स्केप्टिज्म। जो ऑडिटर का जो एटीट्यूड है, ऑडिटर का जो एटीट्यूड है वो कैसा है, प्रोफेशनल स्केप्टिज्म, मतलब हर चीज को वो कैसे देखेगा, डाउट की नजर से। जैसे एग्जांपल, ऑडिटर आया, books of books of account को पलटा, दिख रहा बाप रे पांच करोड़ का परचेज किया है, पांच करोड़ का परचेज किया, चलो चलो बिल तो होगा। मैंने क्या बोला, ऑडिटर का जो एटीट्यूड है वो कैसा है, professional scepticism, baby number one type लड़का लोग समझ रहे हैं ना, हर चीज को शक की नजर से देखेगा। दीदी लोग गुस्सा हो जाएगा, सुनो, हर चीज को शक से नजर से देखेगा, हर जो भी तुम दिखाओगे सब पे डाउट लगेगा, सब पे क्या लगेगा, बड़ा सा क्वेश्चन मार्क। जैसे ही मैंने पांच करोड़ का, जैसे ही मैंने बोला कि पांच करोड़ का परचेज हुआ, books of account books of account पलटा, डैश पांच करोड़ का किया है, रुक तो बिल तो होगा, बिल तो होगा। मिस्टर एक्स मेरा क्या है, बिल नहीं बनाया होगा <laughs> उसने मस्त पांच करोड़ का बिल बना के दिखा दिया। मैं बोला यार पांच करोड़ का परचेज तो बिल तो होगा, बिल देखा पांच करोड़ का, बाप रे बिल भी है। अब उसके अंदर फिर प्रोफेशनल स्क्रिप्टिज्म जागेगा, आया बस सामने, बोला कोई बात नहीं, एक बार मिस्टर एक्स से पूछते हैं सच में माल खरीदा है। लगाए मिस्टर एक्स को फोन, सुन मिस्टर एक्स पाँच करोड़ का माल बेचा था क्या मिस्टर वाई को? बोला हाँ बेचे थे। भाई दोस्त है ना, बोला हाँ बेचे थे पाँच करोड़ का माल। ये भी बेचा, अच्छा अच्छा कोई बात नहीं, पैसा तो बैंक से कटा होगा, चलो बैंक स्टेटमेंट निकाला, बैंक देख रहा बैंक से भी पैसा कटा है पाँच करोड़ का, मतलब पासबुक चेक किया उधर भी पाँच करोड़ का पैसा कटा हुआ, बोला कोई बात नहीं है, माल आया होगा तो क्वालिटी इंस्पेक्शन ऑफिसर का सर्टिफिकेट तो होगा। हम बोले सुन, क्लाइंट को बोले क्वालिटी इंस्पेक्शन ऑफिसर का वो लेकर आओ, सर्टिफिकेट लेकर आओ। बोला सब ताज़ा ताज़ा रेडी है।
क्वालिटी सब तो मिला हुआ है ना, क्वालिटी इंस्पेक्टर जो इंस्पेक्टर जो ऑफिसर है उसने भी अपना पांच करोड़ का रिपोर्ट दिखा दिया। यार ये इतनी प्रॉब्लम, मतलब मेरे पास, अब तुम बताओ, अब तुम बताओ, मेरे पास बैंक, मतलब मेरे को, मैं ऑडिटर हूँ, मैं ऑडिटर हूँ, मेरे को बैंक स्टेटमेंट मिल गया, मैंने एक्सटर्नल पार्टी से कंफर्मेशन किया कि तूने माल बेचा था पाँच करोड़ का, बोलता हाँ बेचा था, बोला इसी डेट को, हाँ बोला उसी डेट को बेचे थे, समझ रहे हो। मैं देख रहा हूँ मेरे पास बैंक स्टेटमेंट है, थर्ड पार्टी का कंफर्मेशन भी है, जो माल आया गोडाउन में इंस्पेक्शन ऑफिसर का सर्टिफिकेट भी है, प्रॉपर अकाउंटिंग भी फॉलो किया है, प्रॉपर अकाउंटिंग फॉलो किया, सब कुछ प्रॉपर प्रॉपर किया हुआ है, समझ रहा। Then how on earth am I to detect fraud and error? कैसे मैं, अब तुम बताओ मैं कैसे फ्रॉड एंड एरर डिटेक्ट करूंगा, तुम बताओ। मैं एज ए ऑडिटर गया, मेरे को बोलता पांच करोड़ का परचेज हुआ, हम बोले बैंक स्टेटमेंट, बोलता है तो बैंक स्टेटमेंट, बैंक पे दिख रहा पांच करोड़ का। बोला अच्छा जिससे माल खरीदे होगा, मैं उससे पूछा भाई तेरे से माल खरीदा, बोला हाँ माल खरीदा है। मैं बोला इंस्पेक्शन ऑफिसर का सर्टिफिकेट लगाओ, इंस्पेक्शन ऑफिसर का सर्टिफिकेट भी है, हाँ भाई खरीदा है। अब तुम बताओ एज ए ऑडिटर हम क्या कर सकते हैं, बताओ तुम। सब मिला जुला सरकार है, अभी मिला जुला सरकार में हम क्या कर पाएंगे? अब इससे बड़ा फ्रॉड दिखाएं तुमको, इससे बड़ा फ्रॉड पता है, इससे बड़ा फ्रॉड क्या होगा? गोडाउन में तो कुछ नहीं था, मच्छर जलाने का मशीन, मच, वो मच्छर जाने वाला क्या होता है, कछुआ छाप, उसमें आग लगाए पूरा गोडाउन को आग लगाकर पूरा गोडाउन जला दिए, और इंश्योरेंस कंपनी दिखा दिया माल जल गया, इंश्योरेंस कंपनी से पाँच करोड़ का क्लेम भी ले लिए। Welcome to corporate world. इतना बड़ा बड़ा फ्रॉड होता है, मतलब इससे बड़ा फ्रॉड क्या होगा? गोडाउन में माल नहीं था, गोडाउन में माल, अभी पांच करोड़ तो फेक था ना, गोडाउन में माल नहीं था, मैंने गोडाउन में, समझ रहा ना, ऐसे फूकते फूकते बस चिंगारी थोड़ा उधर लगा दिया, पूरा जल गया। और इंश्योरेंस, आपको पता है इंश्योरेंस कंपनी का जो डायरेक्टर है, अरे जो इंश्योरेंस कंपनी डायरेक्टर है वो भी तो मेरा दोस्त है। <laughs> अरे हम पांच, ए भाई हम पांच करोड़ का फ्रॉड किया, तुम लोग छोटा मोटा आदमी समझ रहा है मेरे को। तो इंश्योरेंस कंपनी का, इंश्योरेंस कंपनी जो क्लेम करवा रहा है वो भी तो मेरा दोस्त है। अरे पांच करोड़ का कैश लिए हैं, कहाँ कहाँ चंदा देंगे पांच। तुमको लगता है अब तुम लोग मेरा पेट मत देखना सर, आपका पेट बड़ा था पांच करोड़ डाइजेस्ट कर लोगे। पांच करोड़ कैसे डाइजेस्ट करूंगा? इधर उधर चढ़ावा तो चढ़ाना पड़ेगा, थोड़ा बहुत चढ़ावा इंस्पेक्शन ऑफिसर को, थोड़ा बहुत चढ़ावा गेट कीपर को, थोड़ा बहुत चढ़ावा अपना जो बैंक मैनेजर है जिसने पांच करोड़ का चेक क्लियर किया था उसको भी, थोड़ा बहुत चढ़ावा इंश्योरेंस कंपनी को। इतना चढ़ावा चढ़ाने के बाद तब भी मेरे पास तब भी मेरे पास दो तीन करोड़ तो बचेगा। करो तुम लोग फ्रॉड, बताओ मेरे को। मेरे को बोलता अब पता ऑडिटर क्या बोल रहा, तुम लोग एक मिनट सुन लो सुन लो, जब टॉपिक कंप्लीट होगा तब क्वेश्चन पूछना। तुम्हारे मन में आ रहा होगा कि ऑडिटर बोलेगा अच्छा पांच करोड़ का माल आया चलो दिखाओ। मैं बोला कोई बात नहीं, माल तो जल गया, ये रहा इंश्योरेंस सर्टिफिकेट।
ये देखिए हमने क्लेम कर लिया, क्लेम का पैसा भी अकाउंट में ढुक गया है ना, माल है। <laughs> बोला माल तो सब राख हो गया है, माल तो सब राख हो गया। दिखा दे, देखो इसी इसी दीवार पे आग लगी हुई थी, सारा माल जल गया। अब आप बताओ, फेक बिल था, फेक बिल को मैंने क्या किया, ऑथेंटिक कर दिया, पेमेंट किया, सुनो पेमेंट किया बैंक से, मैनेजर से मिल करके चेक क्लियर करवाया, साइड से मैनेजर को कैश दे दिया, जिसके अकाउंट में गया उसका तो ब्लैक से क्या हो गया, वाइट हो गया, उसका कैश मैं ले लिया, थोड़ा बहुत कैश बैंक मैनेजर, थोड़ा बहुत कैश मेरा इंस्पेक्शन ऑफिसर, उसको दे करके सर्टिफिकेट ले लिया। हमको पता था ऑडिटर आएगा, पाँच करोड़ का माल चेक करेगा, आग लगा दी है गोडाउन में, खाली गोडाउन में आग लगा दी है। अब बोल दिया भाई सारा का सारा माल, सारा का सारा माल क्या हो गया, जल गया। तो इंश्योरेंस कंपनी से मैंने क्या ले लिया, पैसा भी ले लिया, और जो इंश्योरेंस मैनेजर था वो मेरा दोस्त था, साइड से थोड़ा बहुत भोग उसको भी लगा दिया। अब आप बताओ, एक ऑडिटर बेचारा, इतने लोग मिल करके फ्रॉड कर रहे हैं, एक नन्ना मुन्ना ऑडिटर इतना बड़ा ब्रेन क्या कहाँ सकेगा, कहाँ सकेगा बताओ। तो ऑडिटर के पास, तुम बताओ, ऑडिटर के पास इतनी पावर नहीं है कि फ्रॉड और एरर को डिटेक्ट कर पाए, समझ रहे हो ना। वो अपना पूरा बुद्धि लगाएगा, लेकिन तुम बताओ जो मैंने सिचुएशन क्रिएट कराया, एक ऑडिटर को क्या चाहिए, सबूत चाहिए भाई। अदालत किस पर चलती है, सबूत पे। एक ऑडिटर को क्या चाहिए, सबूत, बैंक का सर्टिफिकेट, इंस्पेक्शन ऑफिसर सर्टिफिकेट, माल जल चुका है इंश्योरेंस कंपनी का सर्टिफिकेट आया बस सामने। अच्छा तुम बताओ, बीइंग ए ऑडिटर, भाई तुम्हारा जवाब लूंगा, टेंशन ना लो। बीइंग एन ऑडिटर, मेरे को पता है जनरली दो तीन महीना में audit कंप्लीट करना रहता है। अब मेरी मम्मी ने सीए सिर्फ एक कंपनी को audit करने के लिए बुलाया है क्या? नहीं, दिन भर बैठ के मैं एक ही कंपनी के बारे में सोचता रहूंगा, कैसे आग लगा होगा, कैसे सांठ गांठ किया होगा, यही सोचूंगा बैठ करके। अरे भाई पता ना, एक ऑडिटर एक साल में बीस तो audit करेगा, बीस तो audit करेगा एक साल में। अगर एक ही कंपनी में सारा दिमाग लगा दूंगा तो आगे उन्नीस तो कंपनी का audit कौन करेगा? तो ऑडिटर बोलता अच्छा लग गया होगा आग, चलो ना सर्टिफिकेट तो वही है। तो ऑडिटर भी उतना दिमाग नहीं लगाएगा, क्योंकि उसको भी साल भर में कितना audit करना है, बीस तो करना है। अब मम्मी ने सिर्फ एक कंपनी के लिए सीए थोड़ी बनाई है, बीस तो कंपनी को audit करने के लिए सीए बनाई है। अब आप बताओ, मेरे बताओ, मेरे को अगर तुमको पर्सनली क्लास पढ़ना है, इतने भीड़ भाड़ में नहीं पढ़ना, कोई बात नहीं, पर्सनली सर्विस दे देंगे, पंद्रह बीस लाख रुपया लेंगे पढ़ाने का, हफ्ता में दो दिन आएंगे। ऐसी ऑडिटर लोग होता है, ऐसी ऑडिटर लोग होते हैं। अगर तुम बोलोगे ऑडिटर को नहीं नहीं तुमको फ्रॉड एंड एरर डिटेक्ट करना है, तो ऑडिटर पता क्या बोलेगा, एक तो एक तो सीए बीस तो audit करेगा, तो बीस audit का फीस होता है करोड़ रुपए, चल दे। तो अगर एक ऑडिटर करोड़ों रुपए का फीस मांगेगा, कंपनी पे करेगा क्या?
तो कंपनी बोलती नहीं नहीं। तो ये सब होता है ना इनहेरेंस, इन आगे पढ़ाऊंगा, अभी वर्ड मैं यूज नहीं कर रहा हूँ। ये सब होता है लिमिटेशन ऑफ ऑडिटर। कि एक ऑडिटर के पास ना कुछ लिमिटेशन है, कि ऑडिटर के पास टाइम नहीं है, एक, एक से दो महीना में, एक से दो महीना में audit कंप्लीट करना भाई, बीस टू सी बीस टू audit करना उसको साल भर में, हर जगह से तो पैसा मिलेगा ना audit करना में। तो ऑडिटर उतना दिमाग नहीं लगाएगा, उसको बैंक स्टेटमेंट मिल गया, उसको एक्सटर्नल पार्टी का कंफर्मेशन मिल गया, माल चेक करने गया तो माल जला हुआ था, इंश्योरेंस कंपनी का सर्टिफिकेट मिल गया, बोला हाँ सच में आग लगी थी, आगे निकल गया बढ़ करके। तुम बताओ इस एग्जाम्पल में कोई ऑडिटर पकड़ पाएगा? कैसे पकड़ेगा बताओ? सब तो सबूत है मेरे पास। बोल भाई तेरा क्वेश्चन क्या था, क्या क्या चेक करिए? हाँ अरे गवर्नमेंट तो ऑडिटर को किस लिए, अरे भाई एक मिनट सुन सुन, बोला सर परचेज किया तो मेरा, अच्छा सुन बोला एक मिनट शांत रहना, मैंने मैंने तुम्हारे क्वेश्चन को यही समझा है कि तुम्हारा एक क्वेश्चन ये है कि सर जो पाँच करोड़ का परचेज हुआ है क्या गवर्नमेंट उसको चेक करे, यही तुम्हारा क्वेश्चन है? टैक्स, हाँ तो कोई बात नहीं, mister X mister X tax चुकाएगा, क्या दिक्कत है? अरे मिस्टर एक्स का ब्लैक मनी मैंने वाइट कर दिया, ये कम एहसान है? इतना बड़ा एहसान कम किया मैं उसके ऊपर। उसका ब्लैक ब्लैक पता है ना, व्हाइट मनी को आप कहीं भी यूज कर सकते हो, उसका भाई ब्लैक को मैंने व्हाइट कर दिया, ये, ये कम ये कम एहसान मैंने किया है। मिस्टर एक्स तो ऐसे ही मेरा एहसान तले दबा हुआ है, ज़्यादा बोलेगा दो थप्पड़ लगाएंगे उसको, समझ रहा है? उसका ब्लैक को मैंने क्या कर दिया, व्हाइट कर दिया। समझ पा रहा है मेरा बात? इस केस में ऑडिटर फ्रॉड पता नहीं कर पाएगा। तो मेरा इस इलस्ट्रेशन से आपको समझ में आ गया कि ऑडिटर का प्राइमरी जिम्मेदारी फ्रॉड और एरर चेक करना नहीं है। प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, ये बताना कि सामने वाले का, क्लाइंट का जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो true and fair view reflect कर रहा है या नहीं कर रहा। अच्छा, true and fair view reflect करने का कितना तरीका है? पहला, अरे बोल भाई, पहला अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा, प्रॉपर डिस्क्लोजर हो रहा है या नहीं हो रहा है, प्रॉपर गैप फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा, एफ आर एफ फॉलो हो रहा है या नहीं। अच्छा रिस्पॉन्स है, तुम लोग समझ पा रहे हैं, हम भी अच्छे पढ़ा रहे थे लग रहा था। <laughs> सुनो, हाँ बोलो।
सर बोल रहे हैं कि
हाँ
वो जो गुड्स जल गया उसका तो मुझे दिखा गलत कि गुड्स एक्चुअली जला है।
मैनेजर मेरा दोस्त था दीदी, मैनेजर मेरा दोस्त था। <laughs> बोल तो रहा हूँ मैनेजर मेरा दोस्त है। <laughs> अच्छा
वो है।
audit कब होता है? साल खत्म होने के बाद, पता है ना। और आग लगाते स्टार्टिंग में, साल के स्टार्टिंग में आग लगाता है। तो ऑडिटर के लिए क्या राख राख रखेंगे? अरे क्लीन क्लीन इंडिया <laughs> साफ सफाई जरूरी है। <laughs> और उसी गोडाउन में टेंटिंग वेंटिंग करके नया माल ढुकाएंगे, दूसरा भी तो कांड करना है मेरे को। <laughs> अच्छा सुनो मेरा, अच्छा एक मिनट एक मिनट, मैंने, अरे भाई सुनो सुनो, मैंने अगर कोई आंसर सरकाजम में दिया ना तो हंसाने के लिए दिया, नहीं कोई कभी लगता सर लगता मेरे को टारगेट कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं भाई, आपसे मेरा घर चलता है, आप पैसा नहीं दोगे मेरा घर पे नहीं, समझ रहे हो ना, आपसे रोटी रोजी, आपसे कैसा पंगा। तो सरकाजम में बोलूंगा मतलब एंटरटेनमेंट के लिए बोलूंगा, ये पहले क्लियर कर दूंगा। अब प्लीज जैसे जूता चप्पल बाहर निकालता, ईगो भी साइड करके आएगा क्लास करने में। <laughs> क्वेश्चन बोलो, क्वेश्चन बोल भाई, नया नोट निकालते हैं, तुम लोग आशीर्वाद से बहुत नोट मिला है। <laughs> सुन भाई, ये ब्लैक मनी व्हाइट मनी का जो कॉन्सेप्ट होता है ना, ये रुपया व्हाइट ब्लैक नहीं होता देखने में, पहले बात समझ। ये जो गांधी जी दिख रहे हैं ना, ये ब्लैक में भी गांधी जी होते हैं, व्हाइट में भी गांधी जी होते हैं। Cash is the most black money in the world, पता है ना, सबसे बड़ा ब्लैक मनी क्या है? कैश। सुनना, हम क्या बोला, सरकाजम में आंसर दूंगा, बुरा मत मानना, मैंने बोला हंसाने के लिए। ये अगर ये पैसा मेरे पास कैश में है मतलब ये ब्लैक मनी, कैश सबसे बड़ा ब्लैक मनी होता है। अगर मैंने डायरेक्टली इसको बैंक बैंकिंग चैनल में जो पैसा चला जाता है वो क्या होता है? White money. और आपको पता है, आप तो लॉ नहीं पढ़ रहे हो, मैं तो लॉ भी पढ़ाता हूँ जिसको पता है, मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में ना सेवन लेयर्स होता है चेक करने का, सात लेयर चेक होता है बैंकिंग चैनल का, सेवन लेयर होता है। अब अभी मैं उस पर ढुक जाऊंगा ना तो पता चला आप तो लॉ पढ़ा रहे हो बैठकर, इसलिए भाई मैं बोल रहा हूँ बैंकिंग चैनल में जो भी पैसा ढुक जाता है ना वो व्हाइट मनी कहलाता है। समझ गया मेरा बात बाबू? समझ गया? हाँ हाँ ठीक है, बुरा मत मानना मेरा, सरकाजम में कोई आंसर दूंगा बुरा मत मानना, ठीक है। अच्छा अच्छा, मेरा क्वेश्चन समझ में आ रहा है तुम लोग को कि ऑडिटर के पास ऑडिटर के पास इतनी औकात नहीं है कि वो बैठ करके ये पता करे फ्रॉड एरर हुआ था या नहीं। During the inspection, during the inspection अगर पता चल गया तो एक ओपिनियन दे देंगे, नहीं पता चलेगा तो बोलेंगे सब क्या है, ट्रू एंड फेयर। तुम लोग को मैंने एक तो केस सुना रहा हूँ, सुनो ध्यान सुनना। क्या चीज? <laughs> सुनो सुनो, तुम लोग को मैं एक केस सुना दूंगा, सुनो सुनो। एक कंपनी थी अमेरिका का, एनरॉन एनरॉन बोल के एक कंपनी थी, सुनो ना, एनरॉन बोल के एक अमेरिकन, कोई बात नहीं, ब्रांडेड है, सिर्फ चालू हो जाएगा। जरा सुनो एक, सुनो सुनो सुनो, हाँ सुनो सुनो सुनो, मैं तुम लोग को पाँच मिनट में ना, सुनो सुनो, पाँच मिनट में एक स्टडी, एक केस स्टडी सुना रहा हूँ, पढ़ के मजा आएगा तुम लोग को। ये सब जानकारी अगर तुम लोग audit नहीं पढ़ा और ये सब जानकारी का मजा नहीं आएगा audit पढ़ने का, वो जिम्मेदारी क्या है, ध्यान समझना। अरे ये सब, अरे सुनो ना, ये सब जीवन का बहुत छोटा मुद्दा है, फैन नहीं चल रहा है, ये सब बहुत छोटा मुद्दा है, इस सब मत फंसो तुम लोग। मतलब हद है, इतना इंटरेस्टिंग स्टोरी सुना रहा, फैन नहीं चल रहा है। सुनो, ये भी छोटा मुद्दा है। <laughs> सुनो सुनो, एक कंपनी थी एन एनरॉन एनर्जी बोल के कंपनी थी, ये उन्नीस सौ अस्सी का केस सुना रहा हूँ, यू एस में, यू एस में, ठीक है। हम इंडियन कितने बड़े कॉपी पेस्टर हैं देखना था हमने, कॉपी पेस्ट करना में उस्ताद है हम लोग, ठीक है ना, चाइना भी नहीं हम, हमसे पीछे। एनरॉन बोल के एक एनर्जी कंपनी थी, ठीक है, यू एस की। आपको पता है राइट now energy company का बोलबाला है, ई वी कार वगैरह सब आ गई है, तो हम लोग ग्रीन एनर्जी, ये एनर्जी का बोलबाला। उन्नीस सौ अस्सी नब्बे में एनर्जी कंपनी को उतना बोलबाला नहीं था। वो जो एनरॉन कंपनी थी ना, ये लॉस पे लॉस किए जा रही थी, बट उसका जो डायरेक्टर था, they are cooking the profit in the balance of account. मतलब ये क्या कर रहे थे ना, अपने पी एल अकाउंट में प्रॉफिट में प्रॉफिट दिखाए जा रहे थे। होता ना, आपने सुना होगा विंडो ड्रेसिंग, अरे पैरेलल अकाउंट दिखाना, उसको क्या बोलता, फेक बुक्स ऑफ अकाउंट। तो ये क्या कर रहे थे ना, बुक्स ऑफ अकाउंट में उल्टा सीधा प्रॉफिट दिखा दिखाकर शेयर मार्केट में, शेयर मार्केट में अपना, पता है जो कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता है शेयर का वैल्यू बढ़ता है, पता है ना। तो अगर किसी कंपनी का लॉस होता है शेयर का वैल्यू गिर जाता है, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता है शेयर का वैल्यू बढ़ जाता है। तो इन लोग को वास्तव में वास्तव में इन लोग को लॉस हो रहा था, but they are cooking the profit in the books of account. Profit दिखा दिखा कर ये लोग अपना शेयर का दाम बढ़ाते गया बढ़ाते गया बढ़ाते गया। अचानक से पता ना, वर्ल्ड की सबसे बड़ी जो स्टॉक मार्केट है वो न्यूयॉर्क वाली है। अचानक से न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज को ये समझ में आया, यार ग्रीन एनर्जी तो कहीं दिख नहीं रहा है, हर जगह तो पेट्रोल डीजल दिख रहा है, फिर इसको प्रॉफिट इतना क्यों हो रहा है? राइट now अगर ग्रीन एनर्जी राइट now अगर ग्रीन एनर्जी में प्रॉफिट आता है तो तुम लोग मत बोलना कि मोदी अडानी के ऊपर पड़ा हुआ तो प्रॉफिट हो गया, ऐसा मत बोलना तुम लोग, ठीक है ना। वैसे सच्चाई तो यही है, फिर भी हम बोलेंगे नहीं, है ना। <laughs> तो उस वक्त उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में अगर ग्रीन एनर्जी को इतना प्रॉफिट हो रहा था, तो वहां का जो स्टॉक एक्सचेंज था न्यूयॉर्क वाला, बोला यार हर जगह पेट्रोल डीजल का बोलबाला है, इतना कौन ग्रीन एनर्जी यूज कर रहा है। थोड़ा देखे तो अंदर में पता चला इन लोग को क्या हो रहा था, लॉस। पता इनकी जो ऑडिटर था, इनके ऑडिटर का नाम था ऑर्थर एंड एंडरसन। अगर मैं शॉर्ट बोलूँ क्या बोलेंगे, एंडरसन। वो बॉलर एंडरसन की बात नहीं कर रहा हूँ सर, ऑर्थर एंड एंडरसन। आपको पता है पहले ना बिग फाइव होता था, राइट now क्या है, नाम सुना है big four, Deloitte, P W C, E N Y, नाम सुना है ना। तो पहले ना बिग फोर होता था, सॉरी बिग फाइव होता, और इसी बिग फाइव का नाम था ऑर्थर एंड एंडरसन।
ये जो बिग फाइव था, राइट राइट now क्या बिग फोर, पहले क्या होता था बिग फाइव, और जो बिग फाइव था उसका नाम क्या था, ऑर्थर एंड एंडरसन। ये जो डैश है कंपनी, सब ऑडिटर मिला हुआ था, वो लोग उल्टा सीधा प्रॉफिट दिखा रही थी। ये ऑर्थर एंड एंडरसन का जो ऑडिटर था मिला हुआ था, ये थप्पा थप्पा मारे जा रहा था, हाँ सही है, हाँ सही है, हाँ सही है, reflect true and fair view, reflect true and fair view. समझ रहा मेरा बात? बाद में जब न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पता चला कि इसको तो लॉस हो रहा है, फिर भी पता चला, फिर भी पता चला कि ये लोग प्रॉफिट दिखा रहा है। आपको पता है डिसीजन से ही पता चलता है आपका एटीट्यूड कैसा है। आज अमेरिका अगर इतना आगे बढ़ा है तो ऐसे थोड़ी बढ़ गया, एटीट्यूड मैटर करता है। आप कितने लाइफ में कितने प्रॉब्लम है ये मैटर नहीं करता, आपका लेवल ऑफ एटीट्यूड क्या है, आपका लेवल ऑफ डिसीजन मेकिंग क्या है, वो मैटर करता है। तुरंत वहाँ का जो वो लोग देखा भी नहीं, वो लोग देखा भी नहीं कि एनरॉन इतनी बड़ी कंपनी है, अगर इसको डिसॉल्व कर देंगे तो इसके सारे के सारे एम्प्लॉय बेघर हो जाएंगे। और ऑर्थर एंड एंडरसन जो कि बिग फाइव, पूरे वर्ल्ड में बिग फाइव फर्म थी audit की, बोला अगर इसको बंद कर देंगे तो कितने लोग रोड पे आ जाएंगे। कुछ नहीं सोचा भाई, दोनों कंपनी के साथ में डिसॉल्व कर दिया। ऑर्थर एंड एंडरसन को कंप्लीटली बंद कर दिया वहां का स्टॉक एक्सचेंज। तब बिग फाइव से क्या हो गया, बिग फोर हो गया। मतलब New York stock exchange completely company को शट डाउन करा दिया, डिसॉल्व, लिक्विड लिक्विड लिक्विडेशन में डाल दिया। और ये जो एनॉर एनरॉन बोल की जो ग्रीन एनर्जी कंपनी थी, इसको भी कंप्लीट कंप्लीटली डिसॉल्व कर दिया। इसीलिए अमेरिका जितना आगे बढ़ा, गलती की सजा मिल गया। हमारे इंडिया में देखो ना, ऐसे रेप फालतू होते रहता है। करे एक बार दुबई में, समझ में आ जाएगा, समझ रहे हो? दुबई में करे समझ में आ जाएगा क्या होगा उसके साथ, कहाँ कहाँ कटेगा पता नहीं। <laughs> करे एक बार जाके दुबई में। वही रूल बहुत मैटर करता है, डिसीजन बहुत मैटर करता है, समझा? अमेरिका को पता था अगर एक कंपनी को बंद करेंगे तो दूसरी कंपनी डर जाएगी, और अगर एक audit फर्म को बंद करेंगे तो चाटो सुधर जाएंगे, चाटो सुधर जाएंगे। तो होता ना, एक जन को मारो, अब मान लो दस, अभी मान लो मेरे को दस लड़का मार, मारने आ रहे हैं, हम पहला को ऐसा मारे सिट, तब तो डर जाएगा भाई, दूसरा मेरा नंबर ना आ जाए। यही हाल होता है। अमेरिका ने बोला कि एक को बंद करेंगे सब सुधरेगा, और बिग फाइव फर्म को बंद कर दिया कंप्लीटली। बोला तुमको तो हम जिंदा नहीं छोड़ेंगे, कच्चा चबा गया अमेरिका वाले। और और ये न्यूयॉर्क स्टेट और जो कंपनी थी एरॉन बोल के, उसको भी कच्चा चबा गया। सेम कांड हमारे यहाँ पे हुआ है। अब मैं कंपनी नाम, सेम काम एग्जैक्टली सेम हुआ है। नाम सुना सत्यम कांड सुना, सत्यम बोल के कंपनी दो हज़ार आठ में सत्यम टेक कंप्यूटर साइंस बोल के कंपनी थी, सत्यम का जगना अभी गूगल करके दिखा देंगे। सेम कांड हुआ भाई। सत्यम कंपनी का डायरेक्टर था राजू लिंगम, समझ रहा, राजू लिंगम बोल के डायरेक्टर, साउथ इंडियन था, ठीक है। तो राजू रामलिंगम, सॉरी राजू रामलिंगम बोल के उसका डायरेक्टर था। सेम काम कर रहा था। ये लोग पता कब से कर रहे थे? दो हज़ार तीन से कर रहे थे। दो हज़ार सत्यम को लॉस हो रहा था, ये I T company थी, सत्यम I T company थी, दो हज़ार तीन से सेम कर रहे थे, उल्टा सीधा बुक्स ऑफ अकाउंट दिखाया जा रहा है, हो रहा था लॉस। पब्लिक को क्या बता रहा है, हो रहा था लॉस, पब्लिक को क्या बताया, हो रहा है प्रॉफिट। तो सत्यम का जो स्टॉक मार्केट का जो शेयर का वैल्यूएशन था बढ़ते जा रहा बढ़ते जा रहा बढ़ते जा रहा। अचानक से देखो अमेरिका वाले ने तो पता किया, इंडिया में किसको इतना पड़ा हुआ, इंडिया में तो एक ही टारगेट है, पड़ोसी घर कार आया तो मेरे घर कार क्यों नहीं आया। यहाँ इतना, यहाँ तो इस लेवल का कंपटीशन है, इतना थोड़ी बैठ के ऑफिसर लोग पता करेगा साथ हो रहा है। एक दिन राजू रामलिंगम को आत्मज्ञान हुआ कि फ्रॉड करना गलत है। हाँ, मतलब यहाँ पे कुछ पता नहीं चला, मैं बता रहा हूँ ना, यहाँ पे किसी का औकात नहीं था पता करना कि ये सत्यम वाले लोग फ्रॉड कर रहे हैं करीबन पाँच छः साल से। राजू रामलिंगम को कभी होता जैसे गौतम बुद्ध को पेड़ के किनारे, पेड़ के नीचे बैठ करके आत्मज्ञान मिला, बौद्ध ज्ञान, ऐसे राजू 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 लिंगम राम रांगू जो भी थे <laughs> इनको आत्मज्ञान हुआ, इनको आत्मज्ञान हुआ कि चोरी करना गलत बात है, फ्रॉड करना गलत बात है। ये भाई साहब डायरेक्टर थे, बुलाए प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये सब आज तक वाले आए, सामने भोपू लगाए, इन्होंने बोला कि हम लास्ट पाँच साल से फ्रॉड कर रहे हैं। मीडिया वाले शॉक्ड हैं, आप फ्रॉड सुनने के लिए बुलाए हैं? बोल रहा राजू रामलिंगम बोल रहा है, सुनो राजू रामलिंगम का स्टेटमेंट पता पता क्या था, वो आज भी यूट्यूब पे पड़ा हुआ कि हम लास्ट पाँच साल से फ्रॉड कर रहे हैं, ना सेबी पता कर पा रहा है <laughs> ना ना आई सी आई पता कर पा रहा है। और आपको पता है सत्यम कंपनी का ऑडिटर कौन था? सत्यम कंपनी का ऑडिटर था P W C, big four. <laughs> Satyam company का सत्यम कंपनी का ऑडिटर कौन था? पीडब्ल्यूसी, जो कि बिग फोर में आती है। अब जब आपके खुद ही प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस बोल रहा है कि हमारा जो ऑडिटर था एक नंबर का चोर था, चट्टा खुद फंसा हमको फंसा रहा है, फंसा मतलब आके पूरा पोल पट्टी खोल दिया कि हम तो चार साल से पाँच साल से खुद ही प्रॉफिट दिखा रहे हैं। होगा, हो सकता मंदिर उंदिर गया होगा, कोई बाबा का प्रवचन सुना होगा कि क्या लेकर आए थे क्या लेके जाएंगे, <laughs> समझा ना। तो उसको आत्मज्ञान हुआ, आके खुद ही बोल दिया कि हम लोग ऐसे ऐसे कर रहे हैं। पीडब्ल्यूसी में ऑडिटर था, वो भी थप्पा थप्पा लगाया जा रहा था कि सब कुछ सही है सब कुछ सही है। फंसा कौन? सत्यम और पीडब्ल्यूसी। और हमारे यहाँ क्या है, इंडिया, इंडिया चलता है इमोशन। इंडिया कैसे चलता है, है ना? तुम लोग भी कहीं कहीं इमोशन फंसा होगा, अभी तक निकल नहीं पाया होगा, समझ रहा है? समझ, तुम लोग रिलेट करना मेरी बात से। इंडिया चलता है इमोशन पे। बुलाया क्या कट करे में, पीडब्ल्यूसी बोलता ठीक है गलती हो गया सॉरी तो बोल रहे। <laughs> पीडब्ल्यूसी पीडब्ल्यूसी को कोर्ट में बुलाया गया, उसका जो डायरेक्टर है, हाँ सर वो गलती हो गया, ध्यान नहीं दिए थे, नेक्स्ट टाइम गलती नहीं करेंगे। तो और वो जज बोल रहा है ऐसी गलती करे, बोला अरे सर हो गया गलती, बोलते रहे, एक्सेप्ट कर लिया ना, अब तो माफ कर दो। पीडब्ल्यूसी कुछ नहीं हुआ। सत्यम कंपनी बुलाया गया, बोलता जैसे उसको माफ किया हमको ही माफ कर दो। <laughs> दोनों बच गए। सोचो ये अमेरिका होता तो दोनों को बंद करता। अमेरिका में सेम कांड हुआ था, एरॉन एनरॉन को पूरा बंद कर दिया, आर्थर एंडरसन को पूरा बंद कर दिया। पर ये क्या है, इंडिया, इंडिया चलता है इमोशन से। बोला वो गलती हो गया, सॉरी माफ कर दीजिए ना। जज चला जज, जज चिल्ला रहा बेचारा, क्या चिल्ला रहा है, ऐसे गलती होता है, ऐसे गलती, अरे सॉरी तो बोले, आप क्या बच्चे का जान लेगा तुम, हाँ हो गया गलती हो गया माफ कर दो। पीडब्ल्यूसी छूट गया, सत्यम छूट गया, कुछ नहीं हुआ। अब किसको प्रॉब्लम हो रही थी पता? सेबी को। सेबी पता सही है, सेबी को ना डाइजेस्ट नहीं हो रहा था, खुद आके एक तो हम पकड़ नहीं पाए, उसको गुस्सा इस बात का था कि हम पकड़ नहीं पाए, मेरा नाम बदनाम हो रहा, कैसा सेबी है, खुद को बहुत बड़ा वॉच डॉग बोलता है, यहाँ तो हम वॉच डॉग वाला काम नहीं कर पाए, पता ना सेबी बोलता है हम वॉच डॉग है, ठीक है। यहाँ पर उसका बदनामी हो रहा था, सेबी को ना एकदम चुल मची थी, इसको बंद क्यों नहीं हुआ, जैसे न्यूयॉर्क वाले बंद कर दिए, यहाँ पे क्यों नहीं बंद हुआ, यहाँ पे क्यों नहीं बंद हुआ। तो सेबी के ना, सेबी के सेबी के एक अदालत है, सैट, सिक्योरिटीज अपीलेट ट्राइब्यूनल। तो दो हज़ार अठारह में रिसेंटली, कोरोना के पहले दो हज़ार अठारह में, ठीक है ना, सेबी ने सैट में बुलाया, बोला कोई भी पीडब्ल्यूसी को, क्योंकि सेबी को प्रॉब्लम था पीडब्ल्यूसी से, क्योंकि सबसे बड़ा अभी थप्पा कौन लगाया, पीडब्ल्यू। अभी मैं पढ़ाऊंगा ना वाई audit, देखना ऑडिटर का कितना बड़ा रोल है, ठीक है। सेबी को ना चूल मची थी, ये पीडब्ल्यूसी वाला लोग खरामी है, लोग खुद फंसा, हमारा भी नाम होता है। बुलाया सैट में, सैट में बुलाया सिक्योरिटी अपीलेट ट्राइब्यूनल में, बोला कि वहाँ का जो सेबी का जो अदालत था उसने फैसला सुनाया ये पीडब्ल्यूसी से कोई भी कोई भी लिस्टेड कंपनी पीडब्ल्यूसी से दो साल तक audit नहीं करवाएगा। सजा सुनाया तो ये वाला सजा सुनाया कि दो साल तक कोई भी एमएनसी हो, कोई भी लिस्टेड कंपनी हो, वो पीडब्ल्यूसी से audit नहीं करवा। तुम बताओ, ये जो बड़ी बड़ी बिग फोर होती है ना, वो लिस्टेड कंपनी का ही audit करती है, करोड़ों का फीस लेती है। पीडब्ल्यूसी को क्या हो रहा था नुकसान। आप सोचो पीडब्ल्यूसी को तुमने छोटा मोटा समझ रहा है, मोदी जी सबके दोस्त है, है ना, मोदी जी सबके दोस्त है। तो पीडब्ल्यूसी में बाद में फैसला सुना दिया गया, बाद में पता है सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाती है किसको, सेबी को। तो सुनो, तुम कोर्ट नहीं हो, तुम फैसला नहीं सुना सकते, फैसला कौन सुनाएगा, कोर्ट। तो फिर हाई कोर्ट का फैसला आया कि कोई नहीं, ये सब हटाओ, ये दो साल का कुछ नहीं, ये सब दो साल क्या है, छोड़ो, गलती हो गया, बच्चा सॉरी बोल दिया था, मतलब ये दो साल का जो सजा था भी माफ हो गया। ये इंडिया है। और सुनो, इतना ही नहीं है, इनरॉन कंप सॉरी ये जो सत्यम कंपनी था, सत्यम कंपनी पता है किसने खरीद लिया, महिंद्रा टेक। सत्यम कंपनी मतलब सत, आज भी सत्यम कंपनी एग्जिस्ट करती है, उसको पता कौन परचेस किया, टेक महिंद्रा। टेक पहले पूरा बताया ना, पूरा नाम था टेक महिंद्रा सत्यम, पूरा नाम क्या था, टेक महिंद्रा सत्यम। तो लास्ट में सत्यम वर्ड था, तो कोई शेयर नहीं परचेस करता था, तो महिंद्रा बोला ये सत्यम की वजह से मेरा कांड हो रहा है, सत्यम को हटाओ। लास्ट में नाम चेंज कर दिया, पूरा नाम क्या हो गया, टेक।
ये इंडिया है, इंडिया में इमोशन समझ रहे हो ना। तो इंडिया में सेम फ्रॉड हुआ था एनरॉन वर्सेस एंडरसन, सेम यहाँ पे भी हुआ सत्यम वर्सेस पीडब्ल्यूसी। वहां बंद हो गए, यहाँ दोनों चालू है, पीडब्ल्यूसी भी चालू है और टेक महिंद्रा भी चल रहा है, तो सेम कंपनी है। लेकिन अब महिंद्रा वाले तो ठीक है भाई, अच्छे से काम कर रहे हो, अनटिल एंड अनलेस खुद महिंद्रा वाला के कॉन्फ्रेंस ना कर दे हम भी कांड कर रहे थे, ठीक है। अच्छा तुम बताओ, हम लोग बैक टू स्टोरी आते हैं। क्या ऑडिटर का काम होता है? क्या ऑडिटर का काम होता है फ्रॉड और एरर को चेक करना? नहीं। ऑडिटर का काम क्या है? क्या बोलना? ओपिनियन देना। अच्छा क्या ओपिनियन देना? क्या ओपिनियन देना कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो true and fair view reflect कर रहा है या नहीं कर। अब सुनो, दिल थाम के बैठो, मैं audit का डेफिनेशन बोलने जा रहा हूं, सुनो। Audit is the independent examination, audit is a independent examination. Sir meaning of independent, सुनो भाई, मैं ऑडिटर हूं, मेरा क्लाइंट है, ये क्लाइंट आके बोला बोला आज मंगलवार है, आज तुम पीएल अकाउंट मत चेक करना, आज तुम बैलेंस शीट चेक करना, मैं मान जाऊंगा क्या? मेरा क्लाइंट मतलब as per wishes of my client मैं कोई भी काम नहीं करूँ। मेरा क्लाइंट बोलता है आज बुक्स ऑफ अकाउंट मत चेक करना, मैं बोलूँ आज ही चेक करेंगे। मेरा क्लाइंट बोल रहा है आज पीएल अकाउंट मत टच करना, बोला आज ही पीएल अकाउंट चेक करेंगे। ये होता है इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन। मेरा जो क्लाइंट है आके क्या बोलता है, थोड़ा बहुत सांठ गांठ कर लो पपचे में जाकर, बोला कुछ नहीं, जो होएगा सामने, इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन। ऑडिटर क्या है? Audit is an, अरे बोलो ना, audit एग्जाम। घर जाते थे audit का definition true and fair भी याद होना चाहिए। Audit is an independent examination. किसका इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन? Financial information. अरे बुक्स ऑफ अकाउंट क्या है? फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है, बोलो ना। Audit it is an independent examination of किसका? Financial information. अच्छा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन किसका? Of any entity. अरे किसी बिजनेस का ही तो होगा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। तो audit is an independent examination of financial information of any entity, whether profit oriented और not, whether profit oriented और नॉट, चाहे प्रॉफिट वाला हो चाहे नॉन प्रॉफिट, पता ना नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। तो जो एक ऑडिटर होता है, जो एक ऑडिटर होता है, जितने एक्सपर्टीज से, जितने एक्सपीरियंस से, समझ रहे ना, जितने एक्सपर्टीज से, जितने एक्सपीरियंस से, जितने इफिशियंसी से प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन का audit करेगा, सेम सेम एक्सपर्टीज से, सेम एफिशिएंसी से, सेम एक्सपीरियंस से वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का भी audit करेगा। ऐसा नहीं है कि रिलायंस कंपनी का audit कर रहे हैं, they are the profit making company, अच्छा खासा पैसा देंगे, और ये तो एन जी ओ है, एन जी ओ कौन करेगा, ऊपर ऊपर से करके निकल जाएंगे। बोला नहीं, कोई ऊपर ऊपर से नहीं भाई, जितना अच्छे से तुमने अंबानी के कंपनी का, रिलायंस का जितना ढुक करके तुमने audit किया था रिलायंस कंपनी का, उतने ही ढुक के तुमको एन जी ओ वाला भी करना पड़ेगा।
समझ गए ना, वेदर प्रॉफिट मेकिंग और नॉट। चलो डेफिनेशन को रिपीट करते हैं, तोड़ तोड़ के समझाऊंगा। Audit is an, अरे बोलना भाई, audit is an independent examination. Sir किस चीज का examination? Of financial information. Financial information किसका? ऑफ एनी एंटिटी, चाहे प्रॉफिट मेकिंग हो या वेदर प्रॉफिट मेकिंग और not, irrespective of size और not, irrespective of size और नॉट. मतलब ऐसा नहीं है कि रिलायंस कंपनी बड़ी कंपनी है, A P C Abhishek Pandey class छोटका मुटका कंपनी है, छोटका मुटका ये है, इसका ऊपर ऊपर से कर देंगे। बोला नहीं, जितना तुमने गहराई से, जितना एक्सपर्टीज से, समझा, जितना गहराई से, जितना एक्सपर्टीज से, जितना एक्सपीरियंस है तुमने बड़ी कंपनी को audit किया, सेम एक्सपर्टीज से, सेम गहराई से, सेम एक्सपीरियंस से तुमको छोटा कंपनी का भी करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है छोटा मोटा कंपनी तो ऊपर पकड़ निकल जाएंगे, बड़ा कंपनी तो मोटा पैसा देगा। हम अगर किसी ऑडिटर को अपॉइंट करेंगे, देख के लग रहा है मेरा औकात क्या है। अब अंबानी जी अगर अपॉइंट करेंगे, देख के लग रहा है उनकी औकात क्या है। ज़्यादा पैसा कौन देगा? अरे ज़्यादा पैसा कौन देगा? अंबानी जी देंगे, रिलायंस कंपनी देगी। तो जहाँ ज़्यादा पैसा मिलता है लोग वहाँ पे ज़्यादा दिमाग लगाते हैं। बोला ऐसा नहीं है, जितना मेहनत तुम करोगे बड़ी कंपनी के लिए, सेम मेहनत तुमको करना पड़ेगा छोटी कंपनी। डेफिनेशन को रिपीट करते हैं, audit is an independent examination of financial information of any, sorry financial information, sorry independent examination of financial information of any entity, whether profit making or not, irrespective of size and legally or not, legally or not, तब चाहे लीगल हो या इलीगल। अब सुनो, लीगल और इलीगल मतलब नहीं हो रहा। लीगल मतलब जो आपको पता है, कोई भी कंपनी, कोई भी कंपनी अगर कंपनी एक्ट के हिसाब से फॉर्म करती है उसको क्या बोलते हैं? कंपनी बोलते हैं। आप सोल प्रोप्राइटरशिप सुना, सोल प्रोप्राइटरशिप, तो सोल प्रोप्राइटरशिप क्या ये लीगल फॉर्म है? नहीं, क्योंकि मैं किसी, मेरा जो Abhishek Pandey Classes है, right now this is the sole proprietorship, मैं कहीं पे रजिस्टर्ड नहीं हूँ, तो मैं लॉ के नज़र से क्या है, इलीगल फॉर्म हूँ। अरे लॉ के नज़रों में क्या हूँ मैं? कोई इलीगल काम, भाई मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं कोई इलीगल काम थोड़ी कर रहा हूँ। ये चाय वाला जितना लोग है, ये लोग क्या, तुम बताओ, ये लोग क्या लीगल है या इलीगल है? इलीगल है किसके नज़रों में? लॉ के नज़र, तुम्हारी नज़रों में नहीं है, लॉ के नज़रों में इलीगल है, because they are not registered. अगर वो रजिस्टर्ड होंगे या तो उनका पार्टनरशिप एक्ट में रजिस्टर्ड होंगे, या कोऑपरेटिव सोसाइटी में रजिस्टर्ड होंगे, या कंपनी एक्ट में रजिस्टर्ड, कहीं तो रजिस्टर्ड होना चाहिए, कहीं रजिस्टर्ड नहीं है। तो जो लॉ के नज़रों में रजिस्टर्ड नहीं है वो क्या है? इलीगल। वही बात बोलता है, जितना तुम लीगल फर्म का audit करेगा, जितना गहराई से, जितनी मेहनत से तुम लीगल फर्म का audit करेगा, उतनी ही गहराई से, उतनी ही मेहनत से तुमको इलीगल फर्म का भी audit करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? तो एक बार डेफिनेशन को रिपीट करो।
एक बार डेफिनेशन का रिपोर्ट देखो, यहाँ पे क्या बोला गया, देखो ये क्या बोला, देखो इधर से, audit means independent examination of financial information, किसका, of an entity, whether profit oriented or not, irrespective of its size, चाहे प्रॉफिट मेकिंग हो या प्रॉफिट मेकिंग ना हो, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, एंड लीगल हो या लीगल फॉर्म नहीं हो। क्या बोला देखो, यहाँ एंड है ना, अरे एंड का मतलब दोनों को रिप्रेजेंट कर रहा है, irrespective of its size, irrespective of legal form. अरे बीच में पढ़ा ना भाई ग्रामर तुम लोग, एंड मतलब दोनों को रिप्रेजेंट कर रहा है, irrespective of its size, and आ गया ना, irrespective of its legal form, चाहे लीगल फॉर्म हो या लीगल फॉर्म ना हो। अच्छा क्यों किया जाता है बाबू audit, क्यों किया जाता है? सच एग्जामिनेशन is conducted, ये एग्जामिनेशन किया जा रहा है with view to express an opinion thereon. ये एग्जामिनेशन क्यों किया जा रहा है? ओपिनियन देने के लिए। सीयू भी तो तुमको ओपिनियन देता है, बताऊं कैसे? अच्छा सीयू तुम्हारा एग्जाम लेता है कि नहीं लेता है? हाँ सर बहुत तकलीफ है, बहुत तकलीफ सी। तुम्हारा एग्जाम लेता है कि नहीं लेता है? कैसे बता रहा हूँ सुनो, तुम पढ़ा छः महीना audit, पढ़ा ना छः महीना audit, ठीक है ना। अब सुनो, मैंने एग्जाम का टाइम पे बोला था ना पांच तो क्वेश्चन कर आने का चांसेस, ठीक है। अब मत बोलना सीयू वाला कुछ लगता है आपको, ऐसा नहीं है। पांच तो क्वेश्चन मैंने बोला कि ये करके जाना audit में आएगा, पता चला बहुत सारे मेरे जो प्यारे प्यारे बच्चे हैं वो पांच ही पढ़ के गए थे और वही आ गया <laughs> वही आ गया। पांच बोला था बाबू पांच जाना एग्जाम में पांच क्वेश्चन आएगा ही आएगा, और सब दस दस नंबर का था, अस्सी में पचास नंबर तो फंस गया। आप सोचो पांच मैंने बोला था तो मेरा बोला आप तो गुरु आपका या छः महीना बात नहीं माने थे, अभी बात मानेंगे एग्जाम के टाइम पे, तो मेरा बात मान के पाँच रट के गया, एग्जाम में भी वही पाँच आया भाई, पचास नंबर का लिख लिया। पड़ोसी किस दिन काम आएगा? अरे पड़ोसी भी तो काम आएगा भाई, एग्जाम में दोस्ती यारी तो हो जाती है आसपास में, उधर भी दस बीस मारा, नंबर आया सत्तर, कितना नंबर आया सत्तर। सीयू वाला बोलता है एक कैटेगरी का आदमी है, एक कैटेगरी आदमी है, सेवेंटी मार्क्स लेकर और इंटरनल इंटरनल में मिला के मान लो अस्सी प्लस कर गया। अब सीयू के नज़रों में तुमको क्या लेके लग रहा है, तुम पढ़ने वाला है? सीयू के नज़रों में तुमको देख के क्या लग रहा है, तुम पढ़ने वाला। अब आप बताओ सीयू यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम किया क्या? कोई कहता है सीयू ने क्या बोला भाई जितना क्वेश्चन पूछे तो उतना लिख दिया, हम मार्क्स दे दिए। सीयू बोलता मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से तुम क्या हो, सही हो। सच्चाई आप बताओ, सच्चाई आप बताओ, सामने वाला पढ़ाई किया था क्या? तो एग्जाम देखो, एग्जामिनेशन दो प्रकार का होता है। मतलब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि हम हम यहाँ पे एग्जामिनेशन इसलिए ले रहे हैं, ध्यान समझना, बहुत एकदम बारीक पॉइंट पे आ गए हो, एकदम ध्यान से प्लीज दो मिनट। बोल रहा है सच एग्जामिनेशन is conducted, हम ये एग्जामिनेशन इसलिए कंडक्ट करवा रहे हैं with view to express an opinion. अब ये जो ओपिनियन होता है ना दो प्रकार का होता है, एक होता है एब्सोल्यूट ओपिनियन, एक क्या होता है एब्सोल्यूट ओपिनियन, और एक होता है रीजनेबल ओपिनियन।
ये क्या होता है? एब्सोल्यूट ओपिनियन, और एक होता है रीजनेबल। एब्सोल्यूट ओपिनियन का मतलब क्या हो गया? जो बोल रहा है सच, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। जो बोल रहे हैं सच बोल रहे हैं, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। अब आप बताओ, ऑडिटर का जो ओपिनियन होगा वो एब्सोल्यूट होगा या रीजनेबल होगा? एब्सोल्यूट होगा या रीजनेबल होगा? रीजनेबल। क्यों बताऊं रीजनेबल होगा? क्यों बताऊं? रिलायंस कंपनी छोटी कंपनी या बड़ी कंपनी? बोल भाई, छोटी कंपनी या बड़ी कंपनी? इतने सारे उसके ब्रांचेस हैं, इतने सारे उसकी फैक्ट्री है, कहाँ कहाँ मैं जाऊँगा? पहली बात सुनो, रिलायंस कंपनी पूरे साल भर में सेल करेगी, करोड़ों में करेगी। जो करोड़ों में सेल करेगा, करोड़ों में परचेज करेगा, उसका बिल भी क्या होगा? करोड़ों में। एक एक बिल तो करोड़ों में होगा। अब जो नंबर ऑफ बिल है, मान लो रिलायंस कंपनी के पास नंबर ऑफ बिल है पूरे साल भर में दस लाख बिल। मैं एक एक बिल का बात कर रहा हूँ, ये बिल है, मान लो ये बिल है, मैं एक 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 बिल का दस लाख बिल, मैं ऑडिटर हूँ, मेरे सामने बोला ये कमरा में चल जा, बिल भरा हुआ है, कमरा खोले तो मेरे ऊपर बिल गिर गया ऐसे, दस लाख बिल मेरे ऊपर गिरेगा, हम कितना चेक करेंगे? एक ऑडिटर भी तो इंसान है। और याद करो मम्मी ने सीए बनाया है किसी एक कंपनी के लिए नहीं, कितने कंपनी के लिए? बीस कंपनी के लिए। अब हम बैठ करके बीस लाख दस लाख बैठ के बिल काउंट करेंगे, इसका एंट्री इसका एंट्री, हम पता क्या करेंगे? सैम्पलिंग करेंगे, पता ना सैम्पलिंग, हम क्या करेंगे? सैम्पलिंग। दस लाख जो दस लाख बिल है उसमें से ना मैं पाँच सौ बिल देख लिया, हफ्ते भर में चाय वाय पीते पीते पाँच पाँच सौ बिल देख लिया। पाँच सौ बिल में सब ठीक लगा, मैं बोला सब ठीक है। <laughs> पाँच सौ बिल में सब ठीक लगा, मैं बोलूंगा सब ठीक है। मेरा बात समझ रहा? तो ऑडिटर क्या करता है? सैम्पलिंग करता है, पूरा का चेक नहीं करेगा। दस लाख बिल, सोच रहे हो तुम, दस लाख बिल को फिजिकली काउंट करने में कितना टाइम लगेगा? और एक बिल में दो चार तो पेज होता है। बोल रही भाई दस लाख नहीं चेक करेंगे, मान लो हजार हजार पीस हजार पीस बिल उसने चेक किया, बोला बाकी भी ठीक ही होगा। इसको बोलते हैं सैम्पलिंग। अब आप बताओ जिसको छोड़ा क्या उसमें गलत हो सकता कि नहीं गलत हो सकता? इसीलिए इसीलिए ऑडिटर का जो ओपिनियन होता है वो कैसा होता है? रीजनेबल। मतलब ऑडिटर बोलता है, ऑडिटर बोलता है मेरे हिसाब से, लैंग्वेज सुनना, ऑडिटर क्या बोलता है? मेरे हिसाब से आपका जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो ट्रू एंड फेयर व्यू है, मेरे हिसाब से। हो सकता है उसने जो छोड़ा उसमें कोई फ्रॉड एंड एरर हो सकता है। ये बात ऑडिटर खुद ही बोल रहा है कि मेरा जो एश्योरेंस है वो एब्सोल्यूट नहीं है, वो कैसा है? रीजनेबल है। क्योंकि भाई हमको बीस कंपनी का audit करना है, समझ रहे हो, बीस कंपनी, और अगर पार्टनरशिप रहेगा तो पचास तो कंपनी का audit करना रहेगा, तो हम इतना बैठ करके तुम्हारा दस लाख पीस बिल नहीं काउंट करेंगे। दस लाख पीस बिल, समझ रहे हो कितना ज़्यादा नंबर ऑफ बिल होगा। बोला इतना मेरे पास टाइम नहीं है, बैठ के तुम्हारा बिल चेक करेंगे। थोड़ा बहुत सैम्पलिंग किया, सब कुछ ठीक, बोला बाकी भी ठीक होगा। तो यहाँ पे जो ऑडिटर का जो ओपिनियन है वो कैसा है? रीजनेबल है एब्सोल्यूट? कैसा? रीजनेबल है एब्सोल्यूट? मतलब सही हो भी सकता है, एक बार audit का definition. Auditor, audit is an independent examination of financial information of any entity whether profit oriented or not, irrespective of its size or legal form. Such examination is conducted to such examination is conducted with a view to express an opinion. अब ये जो opinion है कैसा है? Reasonable opinion है, absolute नहीं है। Absolute सोचते रहो, एब्सोल्यूट मतलब जो बोल रहा है एकदम पत्थर का लकीर, यहाँ बोला ऐसा नहीं है। हमको जितना मतलब ऑडिटर बोलता है कि whatever I have the expertise, whatever I have the knowledge, मेरे को जितना सिखाया गया था अपने ट्रेनिंग में मैंने सब कुछ लगा दिया। अब मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से आपका बुक्स ऑफ अकाउंट, सुनो, मेरे हिसाब से आपका books of account true and fair view reflect कर रहा है, पर इसका मतलब नहीं है कि वो एब्सोल्यूट ओपिनियन है। वो क्या बोला, मेरे हिसाब से, समझ रहे हैं ना, मेरे हिसाब से, ठीक है। अच्छा देख भाई, audit ध्यान समझना, audit has been derived from the Latin. अच्छा अच्छा मजा आ रहा है पढ़ने में, सच बोल। अच्छा, audit has been derived from the Latin word. कौन सा वर्ड? लैटिन। इसका मतलब क्या होता है? अडॉयर। लैटिन मतलब अडॉयर। audit कहाँ से डिराइव किया गया है? Latin word. Latin word का मतलब क्या होता है? एडॉयर। एडॉयर मतलब होता है सुनना, here, to hear. एडॉयर मतलब क्या होता है? सुनना, मतलब टू here. अब सुनो, ये audit ना अब ताज़ा ताज़ा नहीं पैदा हुआ भाई, ये राजा महाराजा टाइम पे audit चल रहा है। ये ऑडिटिंग बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है, आज का कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। मेरा बात समझना, देख इंटरेस्टिंग में पड़ेगा ना पूरा audit, पूरा मैं तुमको मेरा पुराना स्टूडेंट से मिला दूंगा, वो audit में ऑलवेज सेवेंटी फाइव प्लस eighty उनका मार्क्स आया। इसका मतलब नहीं कि हम बहुत अच्छा से पढ़ाए, इसका मतलब नहीं है हमने पढ़ाया उसने भी मेहनत किया। सारा टीचर, सारे टीचर का रोल नहीं होता, हम पढ़ा दिए और आप नल्लागिरी कर रहे हैं बैठ करके, क्या पढ़ाई हुआ? हम पढ़ा दिए, घर में जाकर आप रिवीजन नहीं किए, हम पढ़ा दिए मन में किसी और को याद कर रहे हो, नहीं होता भाई। जितना रोल टीचर का है उतना ही रोल, इवन आपका रोल ज़्यादा है, आपको पढ़ना भी है, रिटेन भी करना और एग्जाम में परफॉर्मेंस भी देना और अपने आप को संतुलन करके चलना है, तो आपका रोल सबसे ज़्यादा है। तो टीचर महान नहीं है, आप महान है, तो अपना अपना इंपॉर्टेंस को समझो, ध्यान से सुनना। ऑडिटिंग वर्ड जो है कहाँ से डिराइव किया गया है? लैटिन। लैटिन मतलब क्या होता है? एडोर। लैटिन वर्ड में audit का मतलब क्या है? अडोयर। एडोयर का मतलब क्या होता है? To listen. ये ऑडिटिंग पुराना कॉन्सेप्ट है, बहुत पुराना कॉन्सेप्ट। राजा महाराजा टाइम पे, पता है राजा महाराजा टाइम पे ना, पहले हमारे यहाँ पे होता सतयुग, हम सुना है सतयुग में क्या होता, सब सत्य बोलते थे, सब झूठ नहीं बोलते थे। तो सतयुग मतलब राजा महाराजा टाइम पे सबको डर था, अगर झूठ बोलेंगे तो राजा तो कांड कर देगा मेरे साथ, <laughs> समझ रहा है? कौन सा कौन सा काला पानी सजा देगा हमको भी नहीं पता। ये पता है जब राजा महाराजा का जो लोग आते थे, मंत्री मंत्री आते थे, तो मान लो आप लोग दो मिनट के लिए प्रजा फील करो, <laughs> समझ रहे ना आप लोग क्या है, दो मिनट के लिए प्रजा फील करो। अब हमारे राजा के मंत्री आए और आप लोग से पूछ रहे ये काम किए हो? हाँ किए हैं। ये काम किए हो? हाँ किए। आपसे पूछा गया, आपने क्या बोला?
आपसे पूछा गया तुमने पर, तुमने इतना सामान खरीदा था, हाँ सरकार खरीदते थे। आपसे पूछा गया इतना सामान बेचा था, हाँ सरकार बेचे थे, राजा की जय हो बोल के निकल गया। पहले के टाइम पे ऐसे होता था, क्वेश्चन पूछा जाता था, सामने वाला क्या बोलता था, रिप्लाई, और इसीलिए इसको ऑडिटिंग बोलते थे। एडोर मतलब क्या होता है, टू here, सुनना कि राजा का आदमी आएगा, राजा का आदमी आएगा, आपसे क्वेश्चन करेगा, आपने जो आंसर दे दिया वो विश्वास करके आगे चला जाएगा। इसलिए ऑडिटिंग वर्ड कहाँ से डिराइव किया गया, लैटिन। लैटिन में क्या होता है, एडोर। एडोर मतलब क्या होता है, टू here. लेकिन बहुत दिनों के बाद एक वर्ड का आविष्कार हुआ जिसका नाम है झूठ। हाँ, बहुत दिनों के बाद एक वर्ड का आविष्कार हुआ जिसका नाम क्या है, झूठ। अब आपको पता चल गया, नहीं भाई सुनने से काम <laughs> नहीं चलेगा, अब अपने को बिल चेक करना पड़ेगा। इतने का परचेज हुआ, बिल दिखाओ, इतने का सेल हुआ, सेल्स बिल दिखाओ, यहाँ से सामान खरीदे तो रुक भाई पूछते हैं फोन करके, बैंक स्टेटमेंट दिखाओ, इंस्पेक्शन ऑफिसर दिखाओ, अच्छा माल जल गया, इंश्योरेंस कंपनी सर्टिफिकेट दिखाओ। क्योंकि सबको पता है कि राइट now एक वर्ड बहुत पॉपुलर है जिसका नाम क्या है, झूठ। अब सुनने से काम नहीं होगा, अब फिजिकल एग्जामिनेशन। बट स्टार्टिंग से स्टार्टिंग से audit क्या था, सुनने पर चल रहा था। लैटिन वर्ड से डिराइव किया गया था। लैटिन वर्ड में क्या बोलते थे, अडोर। अडोर मतलब क्या होता है, to hear. But right now क्या सुनने से काम हो जाएगा, देखने से काम होगा, तो फिजिकल इंस्पेक्शन होगा। समझा मेरा बात? चलो, the person the person who conduct audit, the person who conduct audit is known as auditor. नहीं नहीं, the person who conduct audit is known as auditor. कुछ मिथ और रियलिटी फटाफट कंप्लीट करते हैं, आपको घर छोड़ देते हैं, मतलब आप जाइएगा हम नहीं जाएंगे। मिथ और रियलिटी सुनो, मिथ और रियलिटी, कुछ मिथ्स है और कुछ रियलिटी। देखो राह चलते जो आदमी है, सुनना, राह चलते जो आदमी है उनको यही लगता है, उनको यही लगता है, सुनो, राह चलते आदमी को यही लगता है, यही लगता है कि ऑडिटर आएगा, जादू की छड़ी घुमाएगा, सारे फ्रॉड और एरर निकलना स्टार्ट होगा। ऐसा कुछ नहीं। बट आप अभी commerce के स्टूडेंट हैं और राइट now आप audit पढ़ रहे हैं और मेरे से पढ़ रहे हैं, इसलिए धर्म बताना कि मिथ और फैक्ट को बता दूं। पहला मिथ क्या है, the primary objective of auditor is to detect fraud and error. ये मिथ है या फैक्ट है? तो ऑडिटर का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? टू हाँ to comment on whether financial statement showing true and fair view और नॉट, है ना। ऑडिटर का प्राइमरी काम क्या है? फ्रॉड और एरर को पकड़ना? नहीं। ऑडिटर का प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑब्जेक्टिव क्या है? एक्सप्रेस करना, ओपिनियन को बताना कि सामने वाला का जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो ट्रू एंड फेयर व्यू है या नहीं। ट्रू एंड फेयर व्यू से पांच चीज याद आ रहा है? बोलना, अरे पांच चीज बोलना, क्या याद आ रहा है पांच चीज? Proper accounting policy, proper accounting standard, full disclosure, GAAP, F R F. ठीक है, समझ गया, आता तुम लोग। नेक्स्ट, Auditor will prepare books of account. Company को पता क्या लगता है, सुनो ना, मान लो एक कंपनी, अब भाई हर एक, तुम सुनो सुनो, मैं चाय बेचते बेचते पैसा वाला हो गया। अरे सुन ना भाई, चाय बेचते बेचते मैं क्या हो गया, पैसा वाला हो गया, बहुत पैसा, लक्ष्मी जी की कृपा था। हमने एक ऑडिटर को बुलाया, अब ऑडिटर को बोल रहा, पता चला तुम सीए है, बोलता हाँ सीए है, तब तो मेरा बुक्स ऑफ अकाउंट बनाएगा, कितना भाड़ बिका चाहे वो सब काउंट करेगा <laughs> ना, सारा बुक्स ऑफ अकाउंट बनाएगा। बोला नहीं दादा, हम सिर्फ क्या करेंगे, जो आपने बुक्स ऑफ अकाउंट बनाया है हम उसको क्या करेंगे, चेक करेंगे। सीए वाला क्या बोल रहा है, हम तो सुने मेरा लड़का भी सीए कर रहा है, वो बुक्स ऑफ अकाउंट पढ़ता है, तो आप बनाइए ना मेरा। बोलता ना, हमारा काम क्या है, जो आपने बुक्स ऑफ अकाउंट बनाया उसको क्या करना, चेक करना, आपका books of account true and fair view है या नहीं है। तो क्या ऑडिटर, हेलो, क्या ऑडिटर क्लाइंट का बुक्स ऑफ अकाउंट बनाएगा? नहीं। अच्छा, एक सीए बुक्स ऑफ अकाउंट बना सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं मैं सीए हूँ, मैं रिलायंस कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट बना रहा हूँ, तो मैं रिलायंस कंपनी का audit नहीं कर सकता। अच्छा तुम बताओ, मैं ही बनाऊंगा <laughs> और मैं ही बनूंगा, गलत है? अपना थाली सबको पसंद आता है, मतलब अपना चीज सबको पसंद आता है। मैंने बुक्स ऑफ अकाउंट बनाया और मैं चिल्ला के बोल रहा हूँ गलत बनाया गलत बनाया, बोला पागल हो गया क्या भाई, धूम्रपान मदिरापान साथ में करके आया है, ऐसा नहीं होता। तो books of books of account बनाने वाला अलग होगा और चेक करने वाला अलग होगा। तो पहला क्वेश्चन क्या है, पहला question, auditor will prepare the, अरे तुम लोग बोलो ना, अरे तुम लोग बोलो ना, auditor will prepare the books of account of client. क्या ऑडिटर क्लाइंट का बुक्स ऑफ अकाउंट प्रिपेयर करेगा? नो। आंसर क्या होगा, auditor only check the books of account prepared. Hello word देखो, वर्ड क्या बोला, प्रिपेयर्ड। क्लाइंट जो प्रिपेयर करेगा उसके बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करेगा। Next question, auditor will set up the internal control of the client. मैं चाय वाला, सुनो, मैं चाय वाला, मेरे को लगा यार सब चाय पी के भाड़ पी के चला जाएगा। हम ऑडिटर को पता क्या बोल रहे हैं, सुनो ना, कुछ कुछ लोग ना चाय पी के ऐसे ही चले जाते हैं, पैसा नहीं देते, थोड़ा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बैठाओ जिससे कैश वैश सब बराबर मिले। कहाँ कहाँ सिक्योरिटी गार्ड लगाए, कहाँ कहाँ कैमरा लगाए, कौन कौन कब्जे में कैमरा लगाए, कहाँ कहाँ लगाए। बोला सुनो दादा, हम क्या है ऑडिटर, हम तुम्हारा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बैठाएगा नहीं कि तुम बैठ करके सिक्योरिटी लगाओ ये लगाओ। बोला नहीं, तुमने जो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम लगाया है, सर इंटरनल कंट्रोल सिस्टम का मतलब क्या था मैं बता रहा हूँ। आज तुम लोग पेमेंट करता है तो तुमको एक बिल मिलता है ना, अगर तुम ऑनलाइन पेमेंट करता है तुमको ऑनलाइन बिल मिलता है, अगर तुम यहाँ पे अगर एडमिशन लेता है तुमको यहाँ से एक बिल मिलता है। फिर तुमको हम लोग क्या करते हैं, एक फॉर्म देते हैं, एक फॉर्म देते हैं, ठीक है, उस फॉर्म में तुम लोग अपना इन्फॉर्मेशन डालता है, फिर हम लोग अपने तरफ से एप्लीकेशन में आपको रजिस्टर्ड करते हैं, फिर ग्रुप में डालते हैं, ठीक है। अब एक स्टूडेंट आके बोलता है हम आपके स्टूडेंट हैं, अगर कोई स्टूडेंट आके बोलता है कि हमने आपको पेमेंट किया, मेरा फर्स्ट क्या होगा भाई, बिल दिखा, वो बिल तो नहीं है, मैं मानूंगा क्या? तो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम यही होता है ना, फ्रॉड और एरर को बचाने के लिए। मतलब फ्रॉड और एरर कम से कम हो, इसके लिए हम लोग कुछ सिस्टम बैठाते हैं, उसी सिस्टम को बोलते हैं इंटरनल कंट्रोल सिस्टम। तुम लोग शॉपिंग भी करता होगा, दिखता होगा तुम लोग का जब बाहर निकलता है स्मार्ट बाजार वगैरह से, तुम्हारा बिल चेक होता है और वहाँ पे एक मैग्नेट लगा रहता है। अगर गलती से तुमने थोड़ा बहुत हाथ का सफाई किया तो जैसे ही तुम निकलेगा देखना आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगा, जब गेट खुलेगा बजर बजर बजना स्टार्ट हो जाएगा। वो क्या है? Internal control system. पता है ना, मैग्नेट लगा रहता है। अगर तुम तुम लोग जब भी कोई काउंटर पर जाएगा तो कपड़ा को हटाने के लिए देखना मैग्नेट को पहले हटाता, फिर कपड़ा या मशीन को लोग करेगा, बार को वो सामान के ऊपर क्या लगता है, बार कोड लगाता, उसको स्कैन करेगा। जब स्कैन करता है ना तो वो अनलॉक हो जाता है। तो सामान लेके जब गेट के बाहर जाएगा, अगर तुमने प्रॉपर बिल करवाया तब तो बजर नहीं बजेगा, लेकिन अगर तुमने प्रॉपर बिल नहीं करवाया तो उसको बोलते हैं इंटरनल कंट्रोल सिस्टम। तो ऑडिटर बैठ के तुम्हारा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बनाएगा? नहीं, ऑडिटर किसी भी कंपनी का इंटरनल कंट्रोल सिस्टम नहीं बनाता। वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है कि auditor will set up the internal control of the client. अरे बोलना बाबा, क्या ऑडिटर क्लाइंट का इंटरनल कंट्रोल सेटअप करेगा? नहीं। Auditor only check whether internal control of the client और control are control of the client are strong और वीक। ऑडिटर ये चेक करेगा कि आपने जो भी इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बैठाया है फ्रॉड और एरर को पकड़ने के लिए, वो स्ट्रांग है या वीक है। एक बात बताना, जिस कंपनी का इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वीक है मतलब फ्रॉड का चांसेस, और जिस कंपनी का इंटरनल कंट्रोल सिस्टम स्ट्रांग मतलब फ्रॉड का कम है। यही सब वैसे ऑडिटर लोग अपना काम, ऑडिटर जब audit करने आएगा मैं आपको पूरा प्रोसेस सिखाऊंगा audit होता कैसे। अभी तो फर्स्ट क्लास है, अभी मजा लो आ गया audit. नेक्स्ट देखो, auditor will act as a wishes of client. अच्छा तुम बताओ, ऑडिटर क्या क्लाइंट के हिसाब से चलेगा या अपने हिसाब से चलेगा? ऑडिटर बोलता है आज तो मंगलवार है, हनुमान जी का दिन है, पी एल अकाउंट मत चेक करो, बोला आज ही चेक करेंगे। तो ऑडिटर वहीं भी यहीं पे लिखा गया है कि auditor conduct audit independently without following the client. Audit कभी भी क्लाइंट का डायरेक्शन फॉलो नहीं करे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ। Since the auditor is independent, he can do <laughs> whatever he feels and conduct the audit in any manner. मतलब बोला गया है कि मान लेते हैं मान लेते हैं कि ऑडिटर क्या है, इंडिपेंडेंट है, क्या जैसे चाहे वैसे audit करके जाएगा? नहीं भाई, पता ऑडिटर के लिए ना बहुत सारे स्टैंडर्ड्स बने जो आपके सिलेबस में बारह तेरह स्टैंडर्ड पढ़ना पड़ेगा। ऐसे दो सौ, ऐसे दो सौ दस, ऐसे दो सौ तीस, ठीक है ना। इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग। जैसे कंपनी के लिए लॉ होता है ना, ऐसे ऑडिटर के लिए बहुत सारे स्टैंडर्ड बनाए गए हैं। तो एक ऑडिटर जब audit करता है तो बहुत सारे स्टैंडर्ड को फॉलो करता है। ऐसे नहीं है कि हम इंडिपेंडेंट है, हम अगर इंडिपेंडेंट है तो हम कुछ भी कुछ किसी भी तरीके से audit करेगा, ऐसा नहीं होता। आप अगर एक ऑडिटर हैं तो इंस्टीट्यूट्स, जो अच्छा था सीए का इंस्टीट्यूट क्या, आईसीआई, तो आईसीआई ने एक स्टैंडर्ड लॉन्च किया, का नाम मैं बता रहा हूँ, एस ए दो सौ, एस ए दो सौ, दो सौ तीस, तो two ninety, two ninety, three hundred, four hundred, five ten, ऐसे छः सौ दस, ऐसे करके बहुत सारी स्टैंडर्ड है। समझ रहे हो मेरा बात? मैं पढ़ा दूंगा, टेंशन। आपको पता है स्टैंडर्ड में ना ड्रेस कोड तक लिखा गया है। आप क्लाइंट के पास <laughs> जाओगे तो क्या ड्रेस पहन के जाओगे, ऐसा नहीं होगा कि आप ऑडिटर है आप सेंडो गंजी और कच्छा पहन के चले आए, ऐसा नहीं होगा। हाँ, यहाँ तक लिखा है कि क्या क्या पहन के आना है। इससे क्या होगा पता है, आईसीआई का नाम बदनाम होता है। ड्रेस कोड तक लिखा गया, ड्रेस कोड तक, बिलीव करो कि आपको क्या पहन के जाना है। ऐसा नहीं आपको ऐसे मुंह उठा के ऑडिटर है तो कुछ भी हाफ पैंट पहन के आ गए, बोलो कहाँ कहाँ audit करना है, ऐसे नहीं। आपको audit कैसे करना है, audit के दौरान आपका ड्रेस कोड क्या होगा, आपका बोल भाषा कैसे होगा, आपको बिहेव कैसे करना है, सब कुछ लिखा गया है स्टैंडर्ड में। तो एक ऑडिटर को सुनो ना, एक ऑडिटर को सब कुछ फॉलो करके क्या करना पड़ता है, audit करना। लास्ट में देखो, सुनो, since auditor is not an auditor's duty, since सुनो, since since it is not auditor's duty to detect all fraud and errors, he can never be held liable for undetected fraud and error. Answer is, सुनो, मैं एक ऑडिटर हूँ, मेरे को बोला गया था कि आपको बहुत सारे स्टैंडर्ड, आपको पता है नॉर्मल छियालीस स्टैंडर्ड है, छियालीस स्टैंडर्ड है, तो मेरे को बोला गया था कि छियालीस स्टैंडर्ड को फॉलो करो। मैंने क्या किया, दो चार पांच स्टैंडर्ड फॉलो किया, बाकी स्टैंडर्ड फॉलो नहीं। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, एक स्टैंडर्ड का नाम है छह सौ दस, हेल्प ऑफ इंटरनल ऑडिटर। अगर जिस कंपनी में जिस कंपनी में इंटरनल ऑडिटर है तो स्टैंडर्ड छह सौ दस, ऐसे छह सौ दस ये बोलता है कि आप इंटरनल ऑडिटर का मदद ले करके, सुनो ना, इंटरनल ऑडिटर का मदद ले करके आप audit कर सकते हो। अब आप बात बताओ मेरे को, इंटरनल ऑडिटर था, अरे बात समझो ना भाई, इंटरनल ऑडिटर था, मैं उसका मदद लिया ही नहीं। इंटरनल ऑडिटर आके बोलता है कि भाई ऐसे छह सौ दस में लिखा गया है कि मुझे आपका हेल्प करना है और आपको हेल्प लेनी पड़ेगी। बोलता है में जाओ तुम, साइड निकल, बड़ा आया इंटरनल ऑडिटर, इसी का खाया होगा, इसी गुण गुण गाएगा, निकल साइड। अब आप बताओ क्या मैंने छह सौ दस फॉलो किया? अगर, अरे भाई क्यों इतना हंस रहे, तो तेरा मैसेज आ गया क्या? सो, तो अगर आपने अप्लीकेबल स्टैंडर्ड, सुनो ना, अगर आपने अप्लीकेबल स्टैंडर्ड को नहीं फॉलो किया तो आप लाइबल है कि नहीं लाइबल है? मैं लाइबल कब नहीं होगा, ध्यान सुना, मैं एक लाइबल कब नहीं होगा, जब जितना मुझे सिखाया गया था मैंने सब, मेरा भाई पता ना audit ऑडिटर का भी ट्रेनिंग होता है, अरे आर्टिकल वगैरह में तो ट्रेनिंग होता है ना, जितना मुझे सिखाया गया था मैंने सारा का सारा बुद्धि लगा दिया, मैंने अपने तरफ से भी बुद्धि लगा दिया, मैंने सारे के सारे स्टैंडर्ड को फॉलो किया, जितना छानबीन करना था सब कुछ कर लिया, फिर भी अगर फिर भी अगर फ्रॉड एंड एरर निकलता, क्या मेरा गलती है? मैंने कि, अभी मैंने एक एग्जांपल दिया था स्टार्टिंग, याद है ना, उसमें मैंने सिखाया था परचेज बिल वाला, याद आ रहा है? क्या उसमें ऑडिटर की गलती है क्या? नहीं। बोला भाई ऑडिटर लाइबल कभी कब नहीं होगा, जब वो सारे के सारे स्टैंडर्ड को फॉलो कर लिया, जितनी उसके पास एक्सपर्टीज थी, एक्सपीरियंस था, सबको यूज कर लिया, ये सब करने के बाद भी अगर फ्रॉड और एरर होता है तो इसमें ऑडिटर का कोई गलती नहीं। लेकिन ऑडिटर गलती तभी मानी जाएगी अगर उसने स्टैंडर्ड फॉलो नहीं किया, अपना एक्सपर्टीज नहीं हो। रीजनेबल ड्यू एंड केयर बोल के एक वर्ड आता है, रीजनेबल ड्यू एंड केयर का मतलब क्या होता है, अपना भी बुद्धि लगाओ यार, देख के लग रहा है कि इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वीक है तो गहराई से audit करो, बोला नहीं हम तो थोड़ा थोड़ा ऊपर ऊपर से audit करेंगे, तो गलत है यहाँ पे। तो अगर आप लाइबल कब होंगे, जब आप proper skill due and care नहीं लगाओगे, प्रॉपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो नहीं करोगे, तब आप क्या है लाइबल। लेकिन आपने पूरी की पूरी एक्सपर्टी लगा दी, सारा का सारा स्टैंडर्ड लगा दिया, उसके बाद भी अगर फ्रॉड एंड एरर होता है तो इस केस में ऑडिटर का जान मतलब जिम्मेदारी नहीं। अच्छा लास्ट वाला देख लो, क्या ऑडिटर का गारंटी होता है क्या? ऑडिटर का जो एश्योरेंस होता है, जो ओपिनियन होता है, एब्सोल्यूट होता है या रीजनेबल होता है? Auditor's assurance is reasonable assurance because which provide a high degree of confidence but not an absolute guarantee. Auditor बोलता, सुनो ना, ऑडिटर का भाषा सुनो, ऑडिटर क्या बोलता है, as per my expertise and knowledge which I have, मेरे हिसाब से आपका books of account true and fair view reflect कर रहा है, आप इस बात का भरोसा कर सकते हैं। ये पूरा का पूरा मतलब है। सुनो सुनो, लैंग्वेज ऑडिटर का भाषा क्या है, as per my expertise whatever I have the knowledge, मैंने जितना सीखा उखा था सब कुछ बुद्धि उद्धि लगाकर सारे स्टैंडर्ड को फॉलो करके, मेरा ओपिनियन ये है कि आपका books of account true and fair view reflect कर रहा है, आप भरोसा भरोसा कर सकते हैं। ये नब्बे परसेंट निन्यानवे परसेंट सही हो सकता है, बट एक दो परसेंट गलत हो सकता है। Because याद करो अगर सब लोग मिल जाएगा तो ऑडिटर बेचारा कहाँ तक फ्रॉड करेगा, समझ रहे हो? याद करो दस लाख बिल है, दस लाख बिल को कितना बेचारा काउंट करेगा, तो सैम्पलिंग करेगा ना। तो ऑडिटर का जो ओपिनियन होता है ये रीजनेबल, ये क्या होता है, रीजनेबल होता है, एब्सोल्यूट नहीं।
ठीक है। तो एक मिनट बस, अभी खत्म, अब खत्म। अभी तक क्या क्या पढ़े हो, याद है कुछ या भूल गए सब? नहीं सर, आगे वाला याद, पीछे वाला सब भूल गए। रिवीजन, audit, audit का कहाँ से डिराइव किया गया, क्या नाम है? अडोर। अडोर का मतलब टू here, ठीक है। audit का डेफिनेशन क्या है? It is an independent examination of financial information, किसका? Of an entity whether profit oriented और not, irrespective of size and legal form, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, चाहे लीगल हो या illegal. Such examination is is conducted with view to express an opinion कि सामने वाला बुक्स ऑफ अकाउंट है वो ट्रू एंड फेयर व्यू बता रहा है या नहीं। अच्छा, true and fair view check करने के कितने तरीके हैं? पहला, प्रॉपर अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो हो रहा है ना, प्रॉपर स्टैंडर्ड फॉलो हो रहा है कि नहीं, फुल डिस्क्लोजर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, गैप फॉलो हो रहा है कि नहीं, एफ आर एफ फॉलो हो रहा है कि नहीं। Thank you.